सिगरेट पीना कैंसर का कारण और जानलेवा है। शराब पीना सेहत के लिए हानिकारक।
मोहन कुमार एक ईमानदार और कर्तव्यनिष्ठ व्यक्ति है जो अपने मित्र दिनेश के स्वामित्व वाली एक शिपिंग कंपनी के महाप्रबंधक के रूप में कार्यरत है। दिनेश एक विधुर है और उसकी बेटी रोमा मोहन कुमार उसकी पत्नी सुमित्रा और छोटे बेटे रवि से जुड़ी हुई है। मोहन कुमार के अधीन काम करने वाले जुगल किशोर भंडारी और बलवंत तस्करी के धंधे में जब मोहन कुमार को उनकी गतिविधियों के बारे में पता चलता है तो तीनों लोग दिनेश की हत्या कर देते हैं और इसके लिए मोहन कुमार को धोखा देते हैं। मोहन कुमार असहाय है, अदालत में अपनी बेगुनाही साबित करने में असमर्थ है। उसे चौदह साल की जेल की सज़ा सुनाई गई है। उसी समय उसकी पत्नी एक दुर्घटनाग्रस्त में मौत हो जाती है। जेल की सज़ा काटने के बाद मोहन कुमार तीन खलनायकों से बदला लेने के लिए अमरीश पुरी से मदद लेता है, जिसकी जान उसने जेल में बचाई थी। पुरी का संबंध अंडरवर्ल्ड से है, जबकि मोहन कुमार भी अपने बेटे रवि का पता लगाने में असमर्थ है। वह रोमा के पास जाता है और अपने स्वच्छ स्वच्छंद चाचा जगदीश के साथ रहता है, जो एक शराबी है। मोहन कुमार से अनजान उसका खोया हुआ बेटा रवि जुगल किशोर और उसके गिरोह में शामिल हो गया है। परिस्थितियों के एक मोड़ में रवि रोमा से मिलता है और मोहन कुमार की जान बचाता है। मोहन कुमार रवि के लिए एक स्पष्ट स्नेह महसूस करता है। रोमा और रवि प्यार में पड़ जाते हैं। जब मोहन कुमार भंडारी की मौत की योजना बनाता है, जुगल किशोर और बलवंत रवि को मोहन कुमार को मारने के लिए कहते हैं। ऐसा करने में असमर्थ है। रवि छत से गिर जाता है और विडंबना यह है कि मोहन कुमार द्वारा बचाया जाता है और पुरी के गुर्गों से एक कबीर को रवि की बंदूक मिल जाती है। संदेहास्पद वो रवि पर जासूसी करता है और जेके और बलवंत से उसके संबंध का पता लगाता है। मोहन कुमार गुस्से में है। बलवंत मोहन कुमार को मारने की कोशिश करता है, लेकिन असफल रहता है। मोहन कुमार उसका पीछा करता है और एक ट्रक की चपेट में आकर बलवंत की मौत हो जाती है। भंडारी और बलवंत की मौत से गुस्से में जेके रवि और रोमा का अपहरण कर लिया। ये पता लगाने के लिए बाद में रवि मोहन का बेटा है, वो उसे रिहा करने के लिए एक बड़ी फिरौती मांग करता है।
उस फिरौती आगामी लड़ाई में मोहन और रवि जेके को मारने के लिए सहयोग करते हैं। दुनिया मूवी विश्वघात और बदले की कहानी है, जो एक शिपिंग कंपनी के ईमानदार मैनेजर के इर्द गिर्द घूमती है। उसे कुछ कुख्यात कार्यकर्ताओं द्वारा अपने मालिक की हत्या के लिए फंसाया जाता है और चौदह साल की जेल की सज़ा सुनाई जाती है। कहानी बदला लेने और अपनी बेगुनाही साबित करने के लिए उनके प्रयासों पर प्रकाश डालती है। दुनिया मूवी रमेश तलवार द्वारा निर्देशित हिट उन्नीस सौ चौरासी की हिंदी भाषा की एक्शन फ़िल्म है, जिसमें Ashok Kumar, Dilip Kumar, Rishi Kapoor, Amrita Singh मुख्य भूमिकाओं में हैं। इसमें संगीत आर डी बर्मन ने तैयार किया है। इस फ़िल्म के निर्देशक हैं रमेश तलवार। इस फ़िल्म को लिखा है जावेद अख्तर, पटकथा की है जावेद अख्तर ने, निर्मित किया है यश जौहर ने। इस फ़िल्म को अभिनीत किया है Ashok Kumar, Dilip Kumar, Rishi Kapoor, Amrita Singh. इस फ़िल्म के छायांकन किया है जहांगीर चौधरी, जल मिस्त्री। इस फ़िल्म में संगीत दिया है आर डी बर्मन जी ने। इस फ़िल्म की रिलीज़ की तारीख है 18 सितंबर उन्नीस सौ चौरासी। आर डी के रूप में Ashok Kumar, मोहन कुमार के रूप में है Dilip Kumar और रवि कुमार के रूप में है Rishi Kapoor, रोमा वर्मा के रूप में Amrita Singh, प्रेम चोपड़ा के रूप में प्रकाश चंद भंडारी, अमरीश पुरी यानी कि बलवंत सिंह के रूप में है, जुगल किशोर आहूजा जेके के रूप में प्राण, दिनेश वर्मा के रूप में है प्रदीप कुमार, कुलभूषण खरबंदा तेजस के रूप में है, वासुदेवी के रूप में ओमपुरी, श्रीमती सुमित्रा कुमार के रूप में सायरा बानू, सुलभा देश पांडे मरियम के रूप में है, पारस्कर के रूप में है धूमल, सत्येन कप्पू यानी कि जगदीश के रूप में है, मैक मोहन कबीर के रूप में है, टोनी के रूप में है जावेद खान अमरोही, अरविंद देश पांडे अल्बर्ट पिंटो के रूप में है, अंजन श्रीवास्तव अजनबी के रूप में है, मणिक ईरानी के रूप में है मणिक जी। फ़िल्म से टेलीफोन अनुक्रम जहां नायक बार बार एक लैंडलाइन नंबर पर कॉल करता है, लेकिन गलत कनेक्शन की भावना देते हुए कॉल काट देता है, लेकिन अंत में इसे डिस्कनेक्ट नहीं करता जब खलनायक चर्चा में होते हैं। 1977 की कन्नड़ फ़िल्म ओलू के इसी तरह के अनुक्रम पर आधारित है। इस फ़िल्म में कुल छः गाने हैं। नंबर एक, तेरी मेरी ज़िंदगी, लता मंगेशकर जी ने गाया है। गहरे हल्के हल्के गहरे छाया शाम के साईं किशोर कुमार लता मंगेशकर जी ने गाया है। मैं और मेरी आवारगी किशोर कुमार जी ने गाया है। दुनिया बहुत ही कमाल है किशोर कुमार जी ने गाया है। तू चाँद नगर की शहजादी किशोर कुमार जी ने गाया है। झूमती रावत जवान जगमता जगमगाता है जहान दो घड़ी का है समा किशोर कुमार और आशा भोसले महेंद्र कपूर जी ने गाया है। इस फ़िल्म का एक प्रसिद्ध दृश्य है, जहाँ नायक बार बार एक लैंडलाइन नंबर पर कॉल करता है, लेकिन गलत कनेक्शन का एहसास देते हुए कॉल काट देता है, लेकिन अंत में इसे डिस्कनेक्ट नहीं करता। जब दोनों खलनायक चर्चा में होते हैं। उन्नीस सौ चौरासी की हिंदी फ़िल्म में इस्तेमाल किया गया दुनिया। इस फ़िल्म में मुख्य किरदार राजकुमार ने एक अंग्रेज़ी प्रोफेसर मोहन की भूमिका निभाई है। कहानी कुछ मज़ेदार घटनाओं से शुरू होती है, जो उसके और रोहिणी के बीच होती है, जो कॉलेज की सबसे लोकप्रिय लड़की लक्ष्मी द्वारा अभिनीत है। जैसे ही कहानी आगे बढ़ती है, दो मुख्य पात्र प्यार में पड़ जाते हैं। उनके प्रेम प्रसंग की खबर दोनों परिवारों तक पहुँचती है और रोहिणी ने रिश्ता खत्म करने का फैसला किया। राजकुमार का मानसिक रूप से बीमार भाई फिर बाकी फ़िल्म का फोकस बन जाता है। Rishi Kapoor का जन्म चार सितंबर उन्नीस सौ बावन, तीस अप्रैल 2020 एक भारतीय अभिनेता, फ़िल्म निर्देशक और निर्माता थे, जिन्होंने हिंदी फ़िल्मों में काम किया। वो चार फिल्मफेयर पुरस्कार और एक राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार सहित कई पुरस्कारों से सम्मानित किए गए थे। कपूर परिवार में जन्मे उन्होंने अपने पिता राज कपूर की फ़िल्म मेरा नाम जोकर 1970 में एक किशोर के रूप में अपनी शुरुआत की, जिसके लिए उन्होंने सर्वश्रेष्ठ बाल कलाकार का राष्ट्रीय फ़िल्म पुरस्कार जीता। एक वयस्क के रूप में उनकी पहली मुख्य भूमिका किशोर रोमांस बॉबी उन्नीस सौ तिहत्तर में डिम्पल कपाड़िया के साथ थी, जिसने उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का फिल्मफेयर पुरस्कार दिलाया। उन्नीस सौ तिहत्तर और 2000 के बीच कपूर ने बानबे फ़िल्मों के रोमांटिक लीड के रूप में अभिनय किया। इसकी अवधि के दौरान उनकी कुछ उल्लेखनीय फ़िल्मों में खेल खेल में 1975, कभी कभी 1976, सरगम शामिल है। उन्नीस सौ उन्नासी, कर्ज 1980, प्रेम रोग उन्नीस सौ बयासी, चांदनी उन्नीस सौ नवासी और दीवाना उन्नीस सौ बानवे। दो हज़ार के दशक से कपूर ने लक बाय चांस 2009, लव आजकल 2009, दो चूनी चार 2010, अग्निपथ 2012, 102 not out 2018 और मुल्क जैसी फ़िल्मों में आलोचकों की प्रशंसा के लिए चरित्र भूमिकाएँ निभाई हैं। 2018 में दो गुन दूनी चार 2010 में उनके प्रदर्शन के लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता आलोचकों के लिए फिल्मफेयर पुरस्कार जीता और कपूर एंड सन्स 2016 में उनकी भूमिका के लिए उन्होंने फिल्मफेयर पुरस्कार जीता। सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता उन्हें से सम्मानित किया गया। 2008 में Filmfare life time achievement award उनकी अंतिम फ़िल्म उपस्थिति शर्मा जी नमकीन 2022 में जो मरणोपरांत रिलीज़ हुई थी। कपूर ने फ़िल्म सेट पर फ़िल्मों में काम करने के दौरान अपनी पत्नी अभिनेत्री नीतू सिंह से मुलाकात की, जिनसे रणबीर कपूर सहित उनके दो बच्चे थे। 30 अप्रैल 2020 को सड़सठ वर्ष की आयु में उनका ल्यूको, ल्यूकेमिया से निधन हो गया। अमरीश पुरी एक भारतीय अभिनेता थे, जो भारतीय रंगमंच और सिनेमा में एक महत्वपूर्ण व्यक्ति थे। उन्हें पंजाबी, Hindi Cinema के साथ साथ अन्य भारतीय और अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म उद्योग में प्रतिष्ठित खलनायक की भूमिका निभाने के लिए याद किया जाता है। भारतीय दर्शकों के लिए उन्हें शेखर कपूर की हिंदी फ़िल्म मिस्टर इंडिया उन्नीस सौ सत्तासी में मोगैम्बो के रूप में उनकी भूमिका के लिए सबसे ज़्यादा याद किया जाता है और पश्चिमी दर्शकों के लिए उन्हें स्टीवन स्पीलबर्ग की हॉलीवुड फ़िल्म में मोला राम के रूप में जाना जाता है। Indiana Jones and the Temple of Doom उन्नीस सौ चौरासी। इनका जन्म 22 जून 1932 को हुआ था, नवाब शहर पंजाब, ब्रिटिश भारत में। ये 12 जनवरी 2005 को इनका निधन हो गया था। इन्होंने उन्नीस सौ सड़सठ से 2005 तक अपने अभिनय में सक्रिय रहे। इनके जीवन साथिनी हैं उर्मिला दिवेकर और इनके सगे भाई हैं चमनपुरी भाई हैं, मदनपुरी भाई हैं, के एल सहगल चचेरे भाई हैं, वर्धनपुरी पौत्र हैं। जबकि उन्होंने मुख्य रूप से हिंदी भाषा की फ़िल्मों के में काम किया है। उन्होंने पंजाबी, तेलुगु, कन्नड़, तमिल, मलयालम और मराठी भाषा की फ़िल्मों में भी काम किया है। अमरीश पुरी ने सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता के लिए तीन फिल्मफेयर पुरस्कार जीते हैं। उनके पोते वर्धमन पुरी भी भारतीय सिनेमा में एक अभिनेता हैं, जिन्होंने पुरी अमरीश पुरी फिल्म्स के नाम पर एक प्रोडक्शन हाउस द्वारा निर्मित फ़िल्म में लिखा और अभिनय किया।
1970 के दशक के दौरान अमरीश पुरी अक्सर भूमिकाओं में काम करते थे। आमतौर पर मुख्य खलनायक के गुर्गे के रूप में उन्होंने 1980 की सुपरहिट फ़िल्म हम पाँच में देखा गया था, जिसमें उन्होंने मुख्य खलनायक की भूमिका निभाई थी। उसके बाद उन्हें अन्य फ़िल्मों में मुख्य खलनायक के रूप में लिया जाने लगा। उन्नीस सौ बयासी में अमरीश पुरी ने सुभाष घई की सुपरहिट फ़िल्म विधाता में मुख्य खलनायक जगवर चौधरी की भूमिका निभाई। उस वर्ष उन्होंने फिर से Dilip Kumar और अमिताभ बच्चन की सह अभिनीत फ़िल्म शक्ति में मुख्य खलनायक जेके की भूमिका निभाई। इसके बाद उन्नीस सौ तिरासी में घई ने उन्हें फिर से हिट फ़िल्म हीरो में मुख्य खलनायक पासा के रूप में कास्ट किया। पुरी नियमित रूप से बाद की घई फ़िल्मों में दिखाई दिए। अमरीश पुरी ने 1980 और 1990 के दशक में खलनायक की भूमिकाओं में सर्वोच्च शासन किया। उनकी दबदबे वाली स्क्रीन उपस्थिति और माध्यम आवाज़ ने उन्हें एक दिन अन्य खलनायकों के बीच खड़ा कर दिया। उन्होंने रिचर्ड एटनबरो की गांधी उन्नीस सौ बयासी में खान के रूप में और स्टीवन स्पीलबर्ग की Indiana Jones the Temple of Doom उन्नीस सौ चौरासी में मुख्य प्रतिपक्षी मोल मोला राम के रूप में उनकी मुख्य भूमिकाओं के लिए अंतर्राष्ट्रीय दर्शकों के लिए जाना जाता है। उन्होंने भूमिकाओं के लिए अपना सिर मुड़वा लिया और इनसे ऐसी छाप छोड़ी कि उन्होंने अपना सारा, अपना सिर मुड़वा लिया। उन्होंने गंजे लुक में उन्हें बाद की फ़िल्मों में खलनायक के रूप में अलग अलग लुक के साथ प्रयोग करने की छूट दी गई। अमरीश पुरी स्पीलबर्ग ने एक महान तालमेल साझा किया और स्पीलबर्ग अक्सर साक्षात्कारों में कहते थे, अमरीश पुरी मेरा पसंदीदा खलनायक है। दुनिया ने अब तक का सबसे अच्छा उत्पादन किया है और कभी भी होगा। खलनायक की भूमिकाओं में अमरीश पुरी को मिस्टर इंडिया में मोगैम्बो, विधाता में जा, जागावर, मेरी जंग में कठराल, त्रिदेव में भुज, घायल में बलवंत राय, दामिनी में बैरिस्टर चड्ढा और ठाकुर के रूप में याद किया जाता है। दुर्जन सिंह करण अर्जुन में, चाची 420 में उनकी हास्य भूमिका जिसमें उन्होंने कमल हासन के साथ अभिनय किया और बहुत सा सराहा गया। 1990 के दशक से 2005 में अपनी मृत्यु तक अमरीश पुरी ने कई फ़िल्मों में साक्षात्कार में सहायक भूमिकाएँ भी निभाई हैं। उनकी कुछ उल्लेखनीय सकारात्मक भूमिकाएँ दिलवाले दुल्हनिया ले जाएँगे, फूल और कांटे, गर्दिश, परदेश, विरासत, घटक, मुझे कुछ कहना है, चाइना गेट है। उन्होंने मेरी जंग और विरासत के लिए सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता का फिल्मफेयर पुरस्कार जीता।
अमरीश पुरी माइलोडिस्प्लास्टिक सिंड्रोम से पीड़ित थे, एक दुर्लभ प्रकार का रक्त कैंसर, और 2027 दिसंबर 2004 को हिंदुजा अस्पताल में भर्ती होने के बाद उनकी स्थिति के लिए मस्तिष्क की सर्जरी हुई थी। उनकी स्थिति के लिए मस्तिष्क क्षेत्र में जमा रक्त को लगातार घटाने की आवश्यकता थी। मस्तिष्क और कुछ समय बाद वो अपनी मृत्यु के समय पहले 12 जनवरी 2005 को सुबह सात बजकर तीस मिनट के आसपास कोमा में चले गए थे। लोगों को अंतिम सम्मान देने के लिए उनके शरीर को उनके आवास पर लाया गया था और उनका अंतिम संस्कार तेरह जनवरी 2005 को शिवाजी पार्क शमशान में हुआ था। बाईस जून 2019 को अमरीश पुरी को गूगल डूडल से सम्मानित किया गया था। उन्नीस सौ सत्तासीवें जन्मदिन के उपलक्ष्य में गूगल ने उन्हें तस्वीर और साथ में लिखा हुआ इस प्रकार पढ़ा, यदि पहली बार आप सफल नहीं होते तो कोशिश करें, फिर से प्रयास करें और आप भारतीय फिल्म अभिनेता अमरीश पुरी की तरह हो सकते हैं, जिन्होंने एक शुरुआती झटके पर काबू पा लिया। अपने बड़े पर्दे के सपनों को पूरा करने का तरीका। अमरीश पुरी ने अपने बचपन की शिक्षा पंजाब में प्राप्त की और आगे की पढ़ाई करने के लिए अमरीश पुरी शिमला गए थे। उन्होंने शिमला में बी ए बी एम कॉलेज से पढ़ाई पूरी करके उन्होंने सर्वप्रथम अभिनय की दुनिया में कदम रखा था। अमरीश पुरी ने सबसे पहले रंगमंच से जुड़े थे और फिर बाद में उन्होंने फिल्मों में काम करना चालू किया था। अमरीश पुरी को रंगमंच से बहुत ही लगाव था और तो और उनके हर एक नाटक को स्व इंदिरा गांधी और अटल बिहारी वाजपेयी जैसी महान लोग उनके नाटक को देखा करते थे। पद्म विभूषण रंगकर्मी अब्राहम अलका जी से उन्होंने उन्नीस सौ इकसठ में हुई ऐतिहासिक मुलाकात ने उनके जीवन की दिशा बदल दी और वे बाद में भारतीय रंगमंच के प्रख्यात कलाकार बन गए थे। अमरीश पुरी चरित्र अभिनेता मदन पुरी के छोटे भाई अमरीश पुरी हिंदी फिल्मों की दुनिया का एक प्रमुख स्तंभ हैं। अभिनेता के रूप में निशांत मंथन और भूमिका जैसी फिल्मों में उन्होंने पहचान बनाने वाले श्री पुरी ने बाद में खलनायक के रूप में काफ़ी प्रसिद्धि पाई है। उन्होंने उन्नीस सौ चौरासी में बनी स्टीवन स्पीलबर्ग की film Indiana Jones the and Temple of Doom में मोलाराम की भूमिका निभाई, जो काफ़ी चर्चित रही। इस भूमिका का ऐसा असर हुआ कि उन्होंने हमेशा अपना सिर मुड़वा कर अपने फैसला किया कि इस कारण खलनायक की भूमिका भी उन्हें काफ़ी मिली। व्यावसायिक फिल्मों में प्रमुखता से काम करने के बाद बावजूद समांतर या अलग हट कर बनने वाली फिल्मों के प्रति उनका प्रेम बन बना रहा और इस तरह की फिल्मों से भी जुड़े रहे। फिर खलनायक की भूमिका के लिए अमरीश पुरी हटकर चरित्र अभिनेता की भूमिकाओं वाले अमरीश पुरी का दौर, इस दौर में उन्होंने अपनी अभिनय कला का जादू कम नहीं होने दिया। फिल्म मिस्टर इंडिया के बाद मोगैम्बो खुश हुआ किसी व्यक्ति का खलनायक वाला रूम रूप सामने ला, लाता तो फिल्म डीडीएलजे का संवाद जरा सिमरन जा जी ले अपनी ज़िंदगी व्यक्ति वो रूप सामने लाता जो खलनायक के परिवर्तित हृदय को घोतक है। और इस तरह हम पाते हैं कि अमरीश पुरी भारतीय जनमानस के दो पक्षों को व्यक्त करते हुए याद किए जाते हैं। कुलभूषण पंडित का जन्म लोरलाई, बलूचिस्तान, ब्रिटिश भारत में एक कश्मीरी पंडित परिवार में हुआ था। 1940 के दशक के अंत में वे बॉम्बे चले गए थे, जहां वे बॉम्बे पुलिस के अधीन एक सब इंस्पेक्टर बन गए। उन्होंने पंडित से शादी की, जो एक एंग्लो इंडियन थी, जिसने उनकी मुलाकात एक फ्लाइट में हुई थी, जहां वो एक एयर होस्ट थी। बाद में उन्होंने हिंदू रीति रिवाजों के अनुसार अपना नाम बदलकर गायत्री कुमार रख लिया। उनके तीन बच्चे थे, बेटे पुरु राजकुमार एक अभिनेता, पाणिन राजकुमार और बेटी वास्तविक पंडित, जिन्होंने 2006 की फिल्म आठ the power of Sunny में अपनी शुरुआत की थी। अगर इनके करियर की बात की जाए तो राजकुमार ने उन्नीस सौ बावन की फिल्म रंगीली में अभिनय की शुरुआत की और अफसर, घमंड और लाखों में एक जैसी फिल्मों में दिखाई दिए। लेकिन सोहराब मोदी की नौशेरवान ए आलिदा नौशेरवान ए आदिल उन्नीस सौ सत्तावन में राजकुमार नौसाद नौसा नौशाजाद के रूप में वो प्रसिद्ध हुए। उन्नीस सौ सत्तावन में उन्होंने मदर इंडिया में नरगिस के पति के रूप में अपनी संक्षिप्त भूमिका के साथ प्रमुख प्रमुखता हासिल की। उन्होंने उजाला उन्नीस सौ उनसठ में शम्मी कपूर के साथ भी काम किया। इसके बाद उन्होंने Dilip Kumar के साथ पैगंघम उन्नीस सौ उनसठ में एक मिल मजदूर की भूमिका निभाई। श्रीधर के दिल एक मंदिर में उन्नीस राजकुमार ने एक कैंसर रोगी की भूमिका निभाई, जिसके लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता की श्रेणी में फिल्म फेयर पुरस्कार जीता। उन्नीस सौ पैंसठ में यश चोपड़ा के पारिवारिक नाटक वास्तव में सुनील दत्त, शशि कपूर और
बलराज साहनी के साथ लिया गया था। वे संवाद वितरक की अपनी विशिष्ट शैली के लिए जाने जाते हैं। उनकी अनेक उल्लेखनीय फिल्मों में हमराज उन्नीस सौ सड़सठ, हीर रांझा उन्नीस सौ इकहत्तर, मर्यादा उन्नीस सौ इकहत्तर, लाल पत्थर उन्नीस सौ इकहत्तर और पाकीज़ा उन्नीस सौ बहत्तर शामिल है। उन्नीस सौ सत्तर के दशक के अंत और उन्नीस सौ अस्सी के दशक की शुरुआत में फ्लॉप की अवधि के बाद उन्हें कुदरत उन्नीस सौ इक्यासी, एक नई पहेली उन्नीस सौ चौरासी, मरते दम तक उन्नीस सौ सत्तासी, मुकद्दर का फैसला उन्नीस सौ सत्तासी और जंगबाज में सहायक अभिनेता के रूप में उल्लेखनीय सफलताएं मिली। उन्नीस सौ नवासी, उन्नीस सौ इक्यानवे में उन्होंने सुभाष घई की सौदागर में बत्तीस साल बाद साथी दिग्गज अभिनेता Dilip Kumar के साथ फिर फिर से काम किया। उनकी आखिरी हिट फिल्म उन्नीस सौ बानवे में आई फिल्म तिरंगा थी और उनकी अंतिम फिल्म उन्नीस सौ पंचानवे की गॉड एंड गन थी। आज की बात करने जा रहे हैं हिंदी फिल्मों के प्रसिद्ध अभिनेता, निर्माता, निर्देशक Ashok Kumar की। Ashok Kumar का जन्म बिहार के भागलपुर शहर के आदमपुर मोहल्ले के मध्य एक वर्गीय बंगाली परिवार में हुआ था। Ashok Kumar सभी भाई बहनों में बड़े थे। उनके पिता कुंजलाल गांगुली मध्य प्रदेश के खंडवा में वकील थे। गायक एवं अभिनेता किशोर कुमार एवं अभिनेता अनूप कुमार उनके छोटे भाई थे। दरअसल इन दिनों की फिल्मों में आने की प्रेरणा की भी Ashok Kumar से ही मिली। Ashok Kumar ने अपनी प्रारंभिक शिक्षा मध्य प्रदेश के खंडवा शहर से प्राप्त की थी और बाद में Ashok Kumar ने अपनी स्नातक की शिक्षा इलाहाबाद विश्वविद्यालय से पूरी की थी। Ashok Kumar ने अभिनय की प्रचलित शैलियों की दरकिनार कर दिया और अपनी स्वाभाविक शैली विकसित की थी। वो कभी भी जोखिम लेने में नहीं घबराए और पहली बार Hindi Cinema में एंट्री हीरो की भूमिका की थी। Ashok Kumar ने सन उन्नीस सौ चौंतीस में you theatre में बतौर लेबोरेटरी असिस्टेंट के रूप में काम किया था। अशोक, अनूप और किशोर कुमार ने चलती का नाम गाड़ी में काम किया। इस कॉमेडी फिल्म में भी Ashok Kumar ने बड़े भाई की भूमिका निभाई थी। फिल्म में मधुबाला ने भी काम किया था। Ashok Kumar ने अपने कई साक्षात्कारों में यह बात स्वीकार की थी कि उन्होंने केवल अभिनय बल्कि गाने की प्रेरणा भी Ashok Kumar से ही मिली है, क्योंकि Ashok Kumar ने बचपन में उनके भीतर बाल गीतों के जरिए गायन के संस्कार डालते थे। Ashok Kumar की रुचि अभिनय नहीं थी, बल्कि वो फिल्म में तकनीकी पक्ष से जुड़ना चाहते थे, लेकिन किस्मत ने उन्हें अभिनय के क्षेत्र में लाकर खड़ा कर दिया और उन्होंने अपने अभिनय को इस कदर आत्मसात कर लिया कि उनके अभिनय का जादू लोगों को सिर पर चढ़कर बोलने लगा। Ashok Kumar के करियर की शुरुआत बॉम्बे टॉकीज से हुई थी। वो उस वक्त तकनीशियन थे। उनके हीरा पर बनने का हिस्सा कुछ यूं था। एक बार देविका रानी के एक हीरो नजीमल हुसैन सेट से भाग गए थे।
जिस वजह से बॉम्बे टाकीज में हिमांशु राय की काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ा था। इसके बाद हिमांशु राय ने Ashok Kumar को देविका रानी का हीरो बना दिया। देविका रानी और Ashok Kumar की जोड़ी खूब जमी। अछूत कन्या में इस दोनों के अभिनय को लोगों ने खूब सराहा। Ashok Kumar और देविका रानी ने सावित्री, निर्मला और इज्जत में भी साथ साथ काम किया। बॉम्बे टाकीज की फिल्म किस्मत Ashok Kumar के लिए मील का पत्थर साबित हुई। ज्ञान मुखर्जी द्वारा निर्देशित किस्मत Hindi Cinema की बहुचर्चित फिल्मों में से एक है। एक और इसमें नायक Ashok Kumar एंट्री हीरो की भूमिका में थे। वहीं कवि प्रदीप के गीतों में राष्ट्रवाद में परोक्ष रूप से परिलक्षित हो रहा था। यह फिल्म जब प्रदर्शित हुई उस समय दूसरा विश्व युद्ध चल रहा था और ब्रिटेन युद्ध में जर्मनी एवं जापान जैसे देशों से जूझ रहा था। इस फिल्म का एक गीत दूर हटो ए दुनिया वालों हिंदुस्तान हमारा काफ़ी सफल सिद्ध हुआ था। इसके बाद Ashok Kumar की ये एक और चर्चित फिल्म महल आई, जिसमें उन्होंने अपेक्षाकृत नई अभिनेत्री मधुबाला के साथ काम किया। Ashok Kumar ने उस वक्त ट्रेजिड क्वीन के साथ पाकीज़ा, बहू बेगम, आरती एक ही रास्ता इत्यादि फिल्मों में काम किया। इसके साथ ही चलती का नाम गाड़ी, आशीर्वाद और उनकी लैंडमार्क फिल्में हैं। वो सिर्फ एक गंभीर कलाकार नहीं थे, उन्होंने कॉमेडी में भी धूम मचाई एवं कुछ फिल्मों में विलेन भी बने। ऐसी ही चर्चित फिल्में ज्वेल थीफ थी, जिसका कथानक ऐसा था जिसमें आखिरी क्षण तक दर्शकों को यह पता नहीं लगा पाया कि Ashok Kumar विलेन की भूमिका में हैं। Ashok Kumar ने दूरदर्शन के धारावाहिकों में भी काम किया है। देश के पहले सोप ओपेरा हम लोग वो सूत्रधार की भूमिका में थे और बहुचर्चित धारावाहिक बहादुर शाह जफर में अशोक वृद्ध हो चुके थे। बादशाह की अविस्मरणीय भूमिका निभाई। दादा पुनी मुनि बहुमुखी प्रतिभा के धनी थे, जिनके शौक में पेंटिंग बनाना था और होम्योपैथिक के डॉक्टर भी थे दादा मुनि। और इनके पुरस्कार की बात की जाए तो Ashok Kumar की फिल्म सफ़र में कई फिल्मों से पुरस्कार से नवाजा गया था और करीब छः दशक तक बेमिसाल अभिनय से दर्शकों को रोमांचित किया। उन्नीस सौ उनसठ की संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। उन्नीस सौ बासठ में राखी फिल्म के लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का फिल्म फेयर पुरस्कार मिला था। उन्नीस सौ सड़सठ में अफसाना फिल्म के लिए सहायक अभिनेता का फिल्म फेयर पुरस्कार मिला था। उन्नीस सौ उनहत्तर आशीर्वाद फिल्म के लिए उन्होंने सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का फिल्म फेयर पुरस्कार जीता था।
Dilip Kumar उर्फ मोहम्मद यूसुफ खान भारतीय Hindi Cinema के प्रसिद्ध अभिनेता हैं। Dilip Kumar को अपने दौर का बेहतरीन अभिनेता माना जाता है। त्रसद की भूमिका के लिए मशहूर होने के कारण उन्हें ट्रेजेडी किंग भी कहा जाता था। Dilip Kumar को भारतीय फिल्मों ने यादगार अभिनय करने के लिए फिल्मों का सर्वोच्च सम्मान दादा साहब फाल्के पुरस्कार के अलावा पद्म विभूषण पद्म विभूषण और पाकिस्तान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान निशान इम्तियाज़ से भी सम्मानित किया जा चुका है। इसके अलावा वो वर्ष 2000 से राज्यसभा के सदस्य हैं। Dilip Kumar का जन्म 11 दिसंबर 2000 11 दिसंबर 1922 को वर्तमान पाकिस्तान के पेशावर शहर में हुआ था। उनके बचपन का नाम मोहम्मद यूसुफ खान था। उनके पिता का नाम लाल गुलाम सरवर था, जो सफल जो फल बेचकर अपने परिवार का खर्च चलाते थे। विभाजन के दौरान उनका परिवार मुंबई आकर बस गया। उनका शुरुआती जीवन तंगहाली में ही गुजरा। पिता के व्यापार में घाटा होने के कारण वो पुणे की एक कैंटीन में काम करने लगे थे। यहीं देविका रानी की पहली नज़र पर उन पर पड़ी और उन्होंने Dilip Kumar को अभिनेता बना दिया। देविका रानी ने यूसुफ खान की जगह उनका नाम Dilip Kumar रखा। 25 वर्ष की उम्र में Dilip Kumar देश के नंबर वन अभिनेता के रूप में स्थापित हो गए थे। Dilip Kumar की शादी अभिनेत्री सायरा बानो से वर्ष उन्नीस में हुई थी। विवाह के समय Dilip Kumar चवालीस वर्ष और सायरा बानो बाईस वर्ष की थी। 1980 में कुछ समय के लिए उन्होंने आसमा से दूरी, आसमा से दूसरी शादी भी की थी। मृत्यु की बात की जाए तो Dilip Kumar को सांस लेने में तकलीफ होने के चलते मुंबई के हिंदुजा अस्पताल में भर्ती कराया गया था, जहां उनकी इस तकलीफ के चलते अट्ठानबे वर्ष की में अट्ठानबे की उम्र में 7 जुलाई 2021 को सुबह इनका निधन हो गया था। अगर इनके करियर की बात की जाए तो Dilip Kumar ने अपने अभिनय करियर की शुरुआत फिल्म ज्वार भाटा से की, जो वर्ष 1944 में आई। हालांकि यह फिल्म सफल नहीं रही। उनकी पहली हिट फिल्म जुगनू थी। उन्नीस सौ सैंतालीस में रिलीज हुई इस फिल्म ने बॉलीवुड में Dilip Kumar को हिट फिल्मों के स्टार की श्रेणी में लाकर खड़ा कर दिया था। उन्नीस सौ उनचास में फिल्म अंदाज में Dilip Kumar ने पहली बार राज कपूर के साथ काम किया। यह फिल्म एक हिट साबित हुई। दीदार उन्नीस सौ इक्यावन और देवदास 1955 जैसी फिल्मों में गंभीर भूमिकाओं के लिए मशहूर होने के कारण उन्हें ट्रेजेडी किंग कहा जाने लगा। मुगल मुगले आजम 1960 में उन्होंने मुगल राजकुमार जहांगीर की भूमिका निभाई। रामा और श्याम में Dilip Kumar द्वारा निभाया गया दोहरी भूमिका डबल रोल आज भी लोगों को गुदगुदाने में सफल साबित होता है। 1970, 1980 और 1990 के दशक में उन्होंने कम फिल्मों में काम किया। इस समय की उनकी प्रमुख फिल्में थी क्रांति उन्नीस सौ इक्यासी, विधाता उन्नीस सौ बयासी, दुनिया उन्नीस सौ चौरासी, कर्मा उन्नीस सौ छियासी।
इज्जतदार 1990 और सौदागर उन्नीस सौ इक्यानवे में और उन्नीस सौ अट्ठानबे में बनी किला उनकी आखिरी फ़िल्म थी। उन्होंने रमेश सिप्पी की फ़िल्म शक्ति में अमिताभ बच्चन के साथ काम किया था। इस फ़िल्म के लिए उन्होंने फ़िल्म फेयर पुरस्कार भी मिला था। Dilip Kumar और मधुबाला। साल उन्नीस सौ चौरानवे में Dilip Kumar और की मुलाकात फ़िल्म ज्वार भाटा के सेट पर अभिनेत्री मधुबाला से हुई थी। इसके बाद महज 18 वर्ष की मधुबाला के मन में Dilip Kumar के लिए प्रेम जागा। उस समय Dilip Kumar 21 वर्ष के थे। साल उन्नीस सौ इक्यावन में इन दिनों पुनः फ़िल्म तराना में साथ काम किया था। फ़िल्म मुगले आज़म की शूटिंग में नौ साल का समय लगा, जिस दौरान इन दोनों का प्रेम और भी ज़्यादा हो गया था। मधुबाला Dilip Kumar से शादी करना चाहती थी, लेकिन Dilip Kumar ने इनकार कर दिया था। ये भी कहा जाता है कि Dilip Kumar शादी के लिए तैयार थे, लेकिन मधुबाला का परिवार इस रिश्ते के खिलाफ था। उन्नीस सौ अट्ठावन में अयातुल्लाह खान के कोर्ट में Dilip Kumar के खिलाफ मुकदमा भी किया गया था, जिसमें वो इन दोनों के प्रेम संबंधों को ख़त्म करना चाहते थे। Amrita Singh एक भारतीय अभिनेत्री हैं, जिन्होंने दुनिया मूवी में बखूबी अपना किरदार निभाया है। वो अपने समय की लीडिंग अभिनेत्रियों में से एक हुआ करती थी। Amrita Singh अभिनेता सैफ अली खान की पहली पत्नी हैं। Amrita का जन्म 9 फरवरी उन्नीस सौ अट्ठावन को एक सिख परिवार में हुआ था। इनके पिता का नाम सरदार रविंदर सिंह था, जबकि उनकी मां का नाम रुखसाना सुल्तान। Amrita Singh भारतीय लेखक सुखवंत सिंह की भतीजी हैं। इनकी पढ़ाई की बात की जाए तो उन्होंने दिल्ली के मॉडर्न स्कूल से अपनी पढ़ाई पूरी की थी और हिंदी, अंग्रेजी और पंजाबी भाषा में निपुण हैं। अगर इनकी शादी की बात की जाए तो Amrita Singh की शादी 12 साल छोटे सैफ अली खान से हुई थी। इन्होंने शादी के बाद अपनी धर्म भी परिवर्तित कर लिया था और फिल्मी दुनिया से भी दूरी बना ली थी, लेकिन उनकी यह शादी सिर्फ तेरह साल तक चली। साल 2004 में दोनों का तलाक हो गया। सैफ अली खान का पटौदी अब नवाब से भी जाने जाते थे। इनके दो बच्चे हैं, सारा अली खान और इब्राहिम अली खान। अगर इनके करियर की बात की जाए तो Amrita Singh ने अपनी फिल्म की करियर की शुरुआत फ़िल्म बेताब से उन्नीस सौ तिरासी में की थी। इस फिल्म में वो सनी देओल के साथ नजर आई थी। इसके बाद उन्होंने कई फिल्मों में काम किया, जिसमें फ़िल्म मर्द शामिल है। इस फिल्म में उनके ऑब्जेक्टिव मेगास्टार अमिताभ बच्चन नजर आए थे। उन्होंने सहाय सकारात्मक किरदार के लिए फ़िल्म राजू बन गया जेंटलमैन, आईना जैसी फिल्मों में सकारात्मक किरदार भी निभाया है। अपने फिल्मी करियर में उन्होंने फिल्म फेयर का बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का अवार्ड भी जीता है। अभिनेता सैफ अली खान से शादी होने के बाद Amrita ने अपनी पहली फिल्म करियर से ब्रेक लेकर अपना परिवार संभालने लगी। Amrita ने साल 2002 में फिल्म दो तेईस मार्च 1931 शहीद फ़िल्म से वापसी की। उन्होंने इस फ़िल्म में भगत सिंह की मां का किरदार निभाया। इसके बाद दस कहानियाँ शूट आउट एंड लोखंडवाला जैसी फ़िल्म में नज़र आई थी। 2014 में वो धर्म प्रोडक्शन की फ़िल्म टू स्टेटस में नज़र आई थी। ये फ़िल्म चेतन भगत सिंह की नोवेल पर आधारित थी। Amrita Singh ने इस फ़िल्म में अर्जुन कपूर की पंजाबन मां का किरदार निभाया, जिसे दर्शकों और आलोचकों द्वारा खूब सराहा गया था। अगर इनकी प्रसिद्ध फ़िल्मों की बात की जाए तो इनकी प्रसिद्ध फ़िल्में हैं मर्द, बेताब, सूर्यवंशी, राजू बन गया जेंटलमैन, अकेला, सपना, आग का दरिया, सच्चाई की ताकत, काला धंधा, गोरे लोग, कल की आवाज़, टू स्टेटस, दस कहानियाँ, शूट आउट एंड खंडेलवाल, तेईस मार्च 1931 को शहीद, तूफ़ान, सीआईडी, अग्रिम मुजरिम, चरणों की सौगंध, दुनिया जैसी फ़िल्मों में अपने अभिनय की शुरुआत बहुत अच्छे ढंग से की और बखूबी अपने किरदार को निभाया। रमेश तलवार बाफा के प्रसिद्ध रंगमंच व्यक्ति हैं। उन्होंने बॉलीवुड के पटक कथा लेखक और प्रसिद्ध निर्देशक के रूप में भी जाना जाता है। बसेरा उन्नीस सौ इक्यासी और जमाना उन्नीस सौ पचासी उनकी सबसे व्यावसायिक रूप से सफल फ़िल्में हैं। उन्होंने बसेरा के लिए सर्वश्रेष्ठ निर्देशन के लिए फिल्म फेयर नामांकन जीता। वो Hindi Cinema के बहुत लोकप्रिय बा, बाल कलाकार भी हैं। सबसे लोकप्रिय उन्नीस सौ उनसठ की सुपरहिट फ़िल्म धूल का फूल में बच्चे की भूमिका निभाई है। वो इन दिनों शिमला उन्नीस सौ पचासी और फूल और कलियाँ 1960 जैसी फ़िल्मों में बाल कलाकार के रूप में भी दिखाई दिए हैं। वे शांतम द्वारा निर्मित फूल और कलियों ने बच्चों की सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म का स्वर्ण पदक जीता है। उन्होंने यश चोपड़ा के सहायक निर्देशक के रूप में भी काम किया है और 1977 से एक स्वतंत्र फ़िल्म निर्देशक के रूप में अपना करियर शुरू करने से पहले उन्होंने उन्नीस सौ उनहत्तर और उन्नीस सौ उन्नासी की अवधि के दौरान उनके कई निर्देशित उपक्रमों का हिस्सा बनी। उन्नीस सौ उनहत्तर की फ़िल्म इत्तेफाक ने प्रसिद्ध फ़िल्म निर्माता यश चोपड़ा के साथ अपने जुड़ाव की शुरुआत की। उन्होंने उन्नीस सौ उनहत्तर, उन्नीस सौ उन्नासी तक फ़िल्मों में यश चोपड़ा और असिस्ट किया। दूसरा आदमी 1977 जिसमें राखी, Rishi Kapoor, नीतू सिंह, देवेन वर्मा और परीक्षित का साहनी ने अभिनय किया था। इन्होंने उन्नीस सौ चौरासी की फ़िल्म दुनिया को भी कास्ट किया है, जो बहुत हिट साबित हुई। 1980 और 1990 की दशक की ये सुपरहिट फ़िल्म साबित हुई थी। हालाँकि फ़िल्म को कई फिल्मफेयर नामांकन प्राप्त हुए, लेकिन इसे बॉक्स ऑफ़िस पर पास घोषित किया गया था। उनके साथ निर्देशित उपक्रमों में केवल बसेरा और जमाना उन्नीस सौ पचासी ही सफल रही। इसीलिए बाद में उन्होंने अपना ध्यान थिएटर के कामों और टेलीविज़न कार्यक्रमों में बदल दिया। उन्होंने कुछ टेली फ़िल्म में भी काम किया। टेलीविज़न उद्योग के साथ उन्होंने जुड़ाव ने उन्हें फ़िल्म उद्योग की तुलना में अधिक सफलता दिलाई। उन्होंने अपने थिएटर निर्देशन की शुरुआत उन्नीस में की थी। 2010 तक उन्होंने लगभग 25 नाटक किए। शत्रुघ्न सिन्हा, रेखा, सतीश शाह और ऋतिका भट्ट अभिनीत उनकी फ़िल्म आज भी फिर भी जीने की तमन्ना है 2014 में रिलीज़ होने वाली है। तलवार ने विभिन्न फ़िल्मों की हस्तियों के साथ कुछ नाटक किए हैं। रमेश तलवार ने बखूबी अपने अंदाज में दुनिया मूवी को बहुत ही अच्छे स्टेज तक पहुँचाया, जिसका अभिनय किया, जो सुपरहिट साबित हुई फ़िल्म। 1980 और 1990 के दशक की ये सुपरहिट फ़िल्म थी।
मोहन कुमार एक ईमानदार और कर्तव्यनिष्ठ व्यक्ति है जो अपने मित्र दिनेश के स्वामित्व वाली एक शिपिंग कंपनी के महाप्रबंधक के रूप में कार्यरत है। दिनेश एक विधुर है और उसकी बेटी रोमा मोहन कुमार उसकी पत्नी सुमित्रा और छोटे बेटे रवि से जुड़ी हुई है। मोहन कुमार के अधीन काम करने वाले जुगल किशोर भंडारी और बलवंत तस्करी के धंधे में जब मोहन कुमार को उनकी गतिविधियों के बारे में पता चलता है तो तीनों लोग दिनेश की हत्या कर देते हैं और इसके लिए मोहन कुमार को धोखा देते हैं। मोहन कुमार असहाय है, अदालत में अपनी बेगुनाही साबित करने में असमर्थ है। उसे चौदह साल की जेल की सज़ा सुनाई गई है। उसी समय उसकी पत्नी एक दुर्घटनाग्रस्त में मौत हो जाती है। जेल की सज़ा काटने के बाद मोहन कुमार तीन खलनायकों से बदला लेने के लिए अमरीश पुरी से मदद लेता है, जिसकी जान उसने जेल में बचाई थी। पुरी का संबंध अंडरवर्ल्ड से है, जबकि मोहन कुमार भी अपने बेटे रवि का पता लगाने में असमर्थ है। वह रोमा के पास जाता है और अपने स्वच्छ स्वच्छंद चाचा जगदीश के साथ रहता है, जो एक शराबी है। मोहन कुमार से अनजान उसका खोया हुआ बेटा रवि जुगल किशोर और उसके गिरोह में शामिल हो गया है। परिस्थितियों के एक मोड़ में रवि रोमा से मिलता है और मोहन कुमार की जान बचाता है। मोहन कुमार रवि के लिए एक स्पष्ट स्नेह महसूस करता है। रोमा और रवि प्यार में पड़ जाते हैं। जब मोहन कुमार भंडारी की मौत की योजना बनाता है, जुगल किशोर और बलवंत रवि को मोहन कुमार को मारने के लिए कहते हैं। ऐसा करने में असमर्थ है। रवि छत से गिर जाता है और विडंबना यह है कि मोहन कुमार द्वारा बचाया जाता है और पुरी के गुर्गों से एक कबीर को रवि की बंदूक मिल जाती है।
संदेहास्पद वो रवि पर जासूसी करता है और जेके और बलवंत से उसके संबंध का पता लगाता है। मोहन कुमार गुस्से में है। बलवंत मोहन कुमार को मारने की कोशिश करता है, लेकिन असफल रहता है। मोहन कुमार उसका पीछा करता है और एक ट्रक की चपेट में आकर बलवंत की मौत हो जाती है। भंडारी और बलवंत की मौत से गुस्से में जेके रवि और रोमा का अपहरण कर लिया। ये पता लगाने के लिए बाद में रवि मोहन का बेटा है, वो उसे रिहा करने के लिए एक बड़ी फिरौती मांग करता है। उस फिरौती आगामी लड़ाई में मोहन और रवि जेके को मारने के लिए सहयोग करते हैं। दुनिया मूवी विश्वघात और बदले की कहानी है, जो एक शिपिंग कंपनी के ईमानदार मैनेजर के इर्द गिर्द घूमती है। उसे कुछ कुख्यात कार्यकर्ताओं द्वारा अपने मालिक की हत्या के लिए फंसाया जाता है और चौदह साल की जेल की सज़ा सुनाई जाती है। कहानी बदला लेने और अपनी बेगुनाही साबित करने के लिए उनके प्रयासों पर प्रकाश डालती है। दुनिया मूवी रमेश तलवार द्वारा निर्देशित हिट उन्नीस सौ चौरासी की हिंदी भाषा की एक्शन फ़िल्म है, जिसमें Ashok Kumar, Dilip Kumar, Rishi Kapoor, Amrita Singh मुख्य भूमिकाओं में हैं। इसमें संगीत आर डी बर्मन ने तैयार किया है। इस फ़िल्म के निर्देशक हैं रमेश तलवार। इस फ़िल्म को लिखा है जावेद अख्तर, पटकथा की है जावेद अख्तर ने, निर्मित किया है यश जौहर ने। इस फ़िल्म को अभिनीत किया है Ashok Kumar, Dilip Kumar, Rishi Kapoor, Amrita Singh. इस फ़िल्म के छायांकन किया है जहांगीर चौधरी, जल मिस्त्री। इस फ़िल्म में संगीत दिया है आर डी बर्मन जी ने। इस फ़िल्म की रिलीज़ की तारीख है 18 सितंबर उन्नीस सौ चौरासी। आर डी के रूप में Ashok Kumar, मोहन कुमार के रूप में है Dilip Kumar और रवि कुमार के रूप में है Rishi Kapoor, रोमा वर्मा के रूप में Amrita Singh, प्रेम चोपड़ा के रूप में प्रकाश चंद भंडारी, अमरीश पुरी यानी कि बलवंत सिंह के रूप में है, जुगल किशोर आहूजा जेके के रूप में प्राण, दिनेश वर्मा के रूप में है प्रदीप कुमार, कुलभूषण खरबंदा तेजस के रूप में है, वासुदेवी के रूप में ओमपुरी, श्रीमती सुमित्रा कुमार के रूप में सायरा बानू, सुलभा देश पांडे मरियम के रूप में है, पारस्कर के रूप में है धूमल, सत्येन कप्पू यानी कि जगदीश के रूप में है, मैक मोहन कबीर के रूप में है, टोनी के रूप में है जावेद खान अमरोही, अरविंद देश पांडे अल्बर्ट पिंटो के रूप में हैं, अंजन श्रीवास्तव अजनबी के रूप में हैं, मणिक ईरानी के रूप में है मणिक जी।
फिल्म से टेलीफोन अनुक्रम, जहां नायक बार बार एक लैंडलाइन नंबर पर कॉल करता है, लेकिन गलत कनेक्शन की भावना देते हुए कॉल काट देता है, लेकिन अंत में इसे डिस्कनेक्ट नहीं करता जब खलनायक चर्चा में होते हैं। 1977 की कन्नड़ फिल्म ओलू के इसी तरह के अनुक्रम पर आधारित है। इस फिल्म में कुल छः गाने हैं। नंबर एक, तेरी मेरी ज़िंदगी, लता मंगेशकर जी ने गाया है। गहरे हल्के हल्के गहरे छाया शाम के साईं, किशोर कुमार लता मंगेशकर जी ने गाया है। मैं और मेरी आवारगी, किशोर कुमार जी ने गाया है। दुनिया बहुत ही कमाल है, किशोर कुमार जी ने गाया है। तू चांद नगर की शहजादी, किशोर कुमार जी ने गाया है। झूमती रावत जवान जगमता जगमगाता है जहान, दो घड़ी का है समा, किशोर कुमार और आशा भोसले महेंद्र कपूर जी ने गाया है। इस फिल्म का एक प्रसिद्ध दृश्य है जहां नायक बार बार एक लैंडलाइन नंबर पर कॉल करता है, लेकिन गलत कनेक्शन का एहसास देते हुए कॉल काट देता है, लेकिन अंत में इसे डिस्कनेक्ट नहीं करता जब दोनों खलनायक चर्चा में होते हैं। उन्नीस सौ चौरासी की हिंदी फिल्म में इस्तेमाल किया गया दुनिया। इस फिल्म में मुख्य किरदार राजकुमार ने एक अंग्रेजी प्रोफेसर मोहन की भूमिका निभाई है। कहानी कुछ मज़ेदार घटनाओं से शुरू होती है जो उसके और रोहिणी के बीच होती है, जो कॉलेज की सबसे लोकप्रिय लड़की लक्ष्मी द्वारा अभिनीत है। जैसे ही कहानी आगे बढ़ती है, दो मुख्य पात्र प्यार में पड़ जाते हैं। उनके प्रेम प्रसंग की खबर दोनों परिवारों तक पहुंचती है और रोहिणी ने रिश्ता खत्म करने का फैसला किया। राजकुमार का मानसिक रूप से बीमार भाई फिर बाकी फिल्म का फोकस बन जाता है। Rishi Kapoor का जन्म चार सितंबर उन्नीस सौ बावन, तीस अप्रैल 2020 एक भारतीय अभिनेता, फिल्म निर्देशक और निर्माता थे, जिन्होंने हिंदी फिल्मों में काम किया। वो चार फिल्मफेयर पुरस्कार और एक राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार सहित कई पुरस्कारों से सम्मानित किए गए थे। कपूर परिवार में जन्मे उन्होंने अपने पिता राज कपूर की फिल्म मेरा नाम जोकर 1970 में एक किशोर के रूप में अपनी शुरुआत की, जिसके लिए उन्होंने सर्वश्रेष्ठ बाल कलाकार का राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार जीता। एक वयस्क के रूप में उनकी पहली मुख्य भूमिका किशोर रोमांस बॉबी उन्नीस सौ तिहत्तर में डिम्पल कपाड़िया के साथ थी, जिसने उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का फिल्मफेयर पुरस्कार दिलाया। उन्नीस सौ तिहत्तर और 2000 के बीच कपूर ने बानबे फिल्मों के रोमांटिक लीड के रूप में अभिनय किया।
इसकी अवधि के दौरान उनकी कुछ उल्लेखनीय फ़िल्मों में खेल खेल में 1975, कभी कभी 1976, सरगम शामिल है। उन्नीस सौ उन्नासी, कर्ज 1980, प्रेम रोग उन्नीस सौ बयासी, चांदनी उन्नीस सौ नवासी और दीवाना उन्नीस सौ बानवे। दो हज़ार के दशक से कपूर ने लक बाय चांस 2009, लव आजकल 2009, दो चूनी चार 2010, अग्निपथ 2012, 102 not out 2018 और मुल्क जैसी फ़िल्मों में आलोचकों की प्रशंसा के लिए चरित्र भूमिकाएँ निभाई हैं। 2018 में दो गुन दूनी चार 2010 में उनके प्रदर्शन के लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता आलोचकों के लिए फिल्मफेयर पुरस्कार जीता और कपूर एंड सन्स 2016 में उनकी भूमिका के लिए उन्होंने फिल्मफेयर पुरस्कार जीता। सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता उन्हें से सम्मानित किया गया। 2008 में Filmfare life time achievement award उनकी अंतिम फ़िल्म उपस्थिति शर्मा जी नमकीन 2022 में जो मरणोपरांत रिलीज़ हुई थी। कपूर ने फ़िल्म सेट पर फ़िल्मों में काम करने के दौरान अपनी पत्नी अभिनेत्री नीतू सिंह से मुलाकात की, जिनसे रणबीर कपूर सहित उनके दो बच्चे थे। 30 अप्रैल 2020 को सड़सठ वर्ष की आयु में उनका ल्यूको ल्यूकेमिया से निधन हो गया। अमरीश पुरी एक भारतीय अभिनेता थे जो भारतीय रंगमंच और सिनेमा में एक महत्वपूर्ण व्यक्ति थे। उन्हें पंजाबी, Hindi Cinema के साथ साथ अन्य भारतीय और अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म उद्योग में प्रतिष्ठित खलनायक की भूमिका निभाने के लिए याद किया जाता है। भारतीय दर्शकों के लिए उन्हें शेखर कपूर की हिंदी फ़िल्म मिस्टर इंडिया उन्नीस सौ सत्तासी में मोगैम्बो के रूप में उनकी भूमिका के लिए सबसे ज़्यादा याद किया जाता है और पश्चिमी दर्शकों के लिए उन्हें स्टीवन स्पीलबर्ग की हॉलीवुड फ़िल्म में मोला राम के रूप में जाना जाता है। Indiana Jones and the Temple of Doom उन्नीस सौ चौरासी। इनका जन्म 22 जून 1932 को हुआ था, नवाब शहर पंजाब, ब्रिटिश भारत में। ये 12 जनवरी 2005 को इनका निधन हो गया था। इन्होंने उन्नीस सौ सड़सठ से 2005 तक अपने अभिनय में सक्रिय रहे। इनके जीवन साथिनी हैं उर्मिला दिवेकर और इनके सगे भाई हैं चमनपुरी भाई हैं, मदनपुरी भाई हैं, के एल सहगल चचेरे भाई हैं, वर्धनपुरी पौत्र हैं।
जबकि उन्होंने मुख्य रूप से हिंदी भाषा की फ़िल्मों के में काम किया है, उन्होंने पंजाबी, तेलुगु, कन्नड़, तमिल, मलयालम और मराठी भाषा की फ़िल्मों में भी काम किया है। अमरीश पुरी ने सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता के लिए तीन फिल्मफेयर पुरस्कार जीते हैं। उनके पोते वर्धमन पुरी भी भारतीय सिनेमा में एक अभिनेता हैं, जिन्होंने पुरी अमरीश पुरी फिल्म्स के नाम पर एक प्रोडक्शन हाउस द्वारा निर्मित फ़िल्म में लिखा और अभिनय किया।
1970 के दशक के दौरान अमरीश पुरी अक्सर भूमिकाओं में काम करते थे। आमतौर पर मुख्य खलनायक के गुर्गे के रूप में उन्होंने 1980 की सुपरहिट फ़िल्म हम पाँच में देखा गया था, जिसमें उन्होंने मुख्य खलनायक की भूमिका निभाई थी। उसके बाद उन्हें अन्य फ़िल्मों में मुख्य खलनायक के रूप में लिया जाने लगा। उन्नीस सौ बयासी में अमरीश पुरी ने सुभाष घई की सुपरहिट फ़िल्म विधाता में मुख्य खलनायक जगवर चौधरी की भूमिका निभाई। उस वर्ष उन्होंने फिर से Dilip Kumar और अमिताभ बच्चन की सह अभिनीत फ़िल्म शक्ति में मुख्य खलनायक जेके की भूमिका निभाई। इसके बाद उन्नीस सौ तिरासी में घई ने उन्हें फिर से हिट फ़िल्म हीरो में मुख्य खलनायक पासा के रूप में कास्ट किया। पुरी नियमित रूप से बाद की घई फ़िल्मों में दिखाई दिए। अमरीश पुरी ने 1980 और 1990 के दशक में खलनायक की भूमिकाओं में सर्वोच्च शासन किया। उनकी दबदबे वाली स्क्रीन उपस्थिति और मध्यम आवाज़ ने उन्हें एक दिन अन्य खलनायकों के बीच खड़ा कर दिया। उन्होंने रिचर्ड एटनबरो की गांधी उन्नीस सौ बयासी में खान के रूप में और स्टीवन स्पीलबर्ग की Indiana Jones the Temple of Doom उन्नीस सौ चौरासी में मुख्य प्रतिपक्षी मोल मोला राम के रूप में उनकी मुख्य भूमिकाओं के लिए अंतर्राष्ट्रीय दर्शकों के लिए जाना जाता है। उन्होंने भूमिकाओं के लिए अपना सिर मुड़वा लिया और इनसे ऐसी छाप छोड़ी कि उन्होंने अपना सारा अपना सिर मुड़वा लिया। उन्होंने गंजे लुक में उन्हें बाद की फ़िल्मों में खलनायक के रूप में अलग अलग लुक के साथ प्रयोग करने की छूट दी गई। अमरीश पुरी स्पीलबर्ग ने एक महान तालमेल साझा किया और स्पीलबर्ग अक्सर साक्षात्कारों में कहते थे, अमरीश पुरी मेरा पसंदीदा खलनायक है। दुनिया ने अब तक का सबसे अच्छा उत्पादन किया है और कभी भी होगा। खलनायक की भूमिकाओं में अमरीश पुरी को मिस्टर इंडिया में मोगैम्बो, विधाता में जा, जोरावर, मेरी जंग में कठराल, त्रिदेव में भुज, घायल में बलवंत राय, दामिनी में बैरिस्टर चड्ढा और ठाकुर के रूप में याद किया जाता है। दुर्जन सिंह करण अर्जुन में, चाची 420 में उनकी हास्य भूमिका जिसमें उन्होंने कमल हासन के साथ अभिनय किया और बहुत सा सराहा गया। 1990 के दशक से 2005 में अपनी मृत्यु तक अमरीश पुरी ने कई फ़िल्मों में साक्षात्कार में सहायक भूमिकाएँ भी निभाई हैं। उनकी कुछ उल्लेखनीय सकारात्मक भूमिकाएँ दिलवाले दुल्हनिया ले जाएँगे, फूल और कांटे, गर्दिश, परदेश, विरासत, घटक, मुझे कुछ कहना है, चाइना गेट है। उन्होंने मेरी जंग और विरासत के लिए सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता का फिल्मफेयर पुरस्कार जीता। अमरीश पुरी माइलोडिस्प्लास्टिक सिंड्रोम से पीड़ित थे, एक दुर्लभ प्रकार का रक्त कैंसर, और 2027 दिसंबर 2004 को हिंदुजा अस्पताल में भर्ती होने के बाद उनकी स्थिति के लिए मस्तिष्क की सर्जरी हुई थी। उनकी स्थिति के लिए मस्तिष्क क्षेत्र में जमा रक्त को लगातार घटाने की आवश्यकता थी। मस्तिष्क और कुछ समय बाद वो अपनी मृत्यु के समय पहले 12 जनवरी 2005 को सुबह सात बजकर तीस मिनट के आसपास कोमा में चले गए थे। लोगों को अंतिम सम्मान देने के लिए उनके शरीर को उनके आवास पर लाया गया था और उनका अंतिम संस्कार तेरह जनवरी 2005 को शिवाजी पार्क शमशान में हुआ था। बाईस जून 2019 को अमरीश पुरी को गूगल डूडल से सम्मानित किया गया था। उन्नीस सौ सत्तासीवें जन्मदिन के उपलक्ष्य में गूगल ने उन्हें तस्वीर और साथ में लिखा हुआ इस प्रकार पढ़ा, यदि पहली बार आप सफल नहीं होते तो कोशिश करें, फिर से प्रयास करें और आप भारतीय फिल्म अभिनेता अमरीश पुरी की तरह हो सकते हैं, जिन्होंने एक शुरुआती झटके पर काबू पा लिया। अपने बड़े पर्दे के सपनों को पूरा करने का तरीका। अमरीश पुरी ने अपने बचपन की शिक्षा पंजाब में प्राप्त की और आगे की पढ़ाई करने के लिए अमरीश पुरी शिमला गए थे। उन्होंने शिमला में बी ए बी एम कॉलेज से पढ़ाई पूरी करके उन्होंने सर्वप्रथम अभिनय की दुनिया में कदम रखा था। अमरीश पुरी ने सबसे पहले रंगमंच से जुड़े थे और फिर बाद में उन्होंने फ़िल्मों में काम करना चालू किया था। अमरीश पुरी को रंगमंच से बहुत ही लगाव था और तो और उनके हर एक नाटक को स्व इंदिरा गांधी और अटल बिहारी वाजपेयी जैसी महान लोग उनके नाटक को देखा करते थे। पद्म विभूषण रंगकर्मी अब्राहम अलका जी से उन्होंने उन्नीस सौ इकसठ में हुई ऐतिहासिक मुलाकात ने उनके जीवन की दिशा बदल दी और वे बाद में भारतीय रंगमंच के प्रख्यात कलाकार बन गए थे। अमरीश पुरी चरित्र अभिनेता मदन पुरी के छोटे भाई अमरीश पुरी हिंदी फ़िल्मों की दुनिया का एक प्रमुख स्तंभ हैं। अभिनेता के रूप में निशांत मंथन और भूमिका जैसी फ़िल्मों में उन्होंने पहचान बनाने वाले श्री पुरी ने बाद में खलनायक के रूप में काफ़ी प्रसिद्धि पाई है। उन्होंने उन्नीस सौ चौरासी में बनी स्टीवन स्पीलबर्ग की film Indiana Jones the and Temple of Doom में मोलाराम की भूमिका निभाई, जो काफ़ी चर्चित रही। इस भूमिका का ऐसा असर हुआ कि उन्होंने हमेशा अपना सिर मुड़वा कर अपने फैसला किया कि इस कारण खलनायक की भूमिका भी उन्हें काफ़ी मिली। व्यावसायिक फ़िल्मों में प्रमुखता से काम करने के बाद बावजूद समांतर या अलग हट कर बनने वाली फ़िल्मों के प्रति उनका प्रेम बन बना रहा और इस तरह की फ़िल्मों से भी जुड़े रहे। फिर खलनायक की भूमिका के लिए अमरीश पुरी हटकर चरित्र अभिनेता की भूमिकाओं वाले अमरीश पुरी का दौर, इस दौर में उन्होंने अपनी अभिनय कला का जादू कम नहीं होने दिया। फ़िल्म मिस्टर इंडिया के बाद मोगैम्बो खुश हुआ। किसी व्यक्ति का खलनायक वाला रूम रूप सामने ला, लाता तो फ़िल्म डीडीएलजे का संवाद जरा सिमरन जा जी ले अपनी ज़िंदगी व्यक्ति वो रूप सामने लाता जो खलनायक के परिवर्तित हृदय को घोतक है। और इस तरह हम पाते हैं कि अमरीश पुरी भारतीय जनमानस के दो पक्षों को व्यक्त करते हुए याद किए जाते हैं। कुलभूषण पंडित का जन्म लोरलाई, बलूचिस्तान, ब्रिटिश भारत में एक कश्मीरी पंडित परिवार में हुआ था। 1940 के दशक के अंत में वे बॉम्बे चले गए थे, जहां वे बॉम्बे पुलिस के अधीन एक सब इंस्पेक्टर बन गए। उन्होंने पंडित से शादी की, जो एक एंग्लो इंडियन थी, जिसने उनकी मुलाकात एक फ़्लाइट में हुई थी, जहां वो एक एयर होस्ट थी। बाद में उन्होंने हिंदू रीति रिवाजों के अनुसार अपना नाम बदलकर गायत्री कुमार रख लिया। उनके तीन बच्चे थे, बेटे पुरु राजकुमार एक अभिनेता, पाणिन राजकुमार और बेटी वास्तविक पंडित, जिन्होंने 2006 की फ़िल्म आठ the power of Sunny में अपनी शुरुआत की थी। अगर इनके करियर की बात की जाए तो राजकुमार ने उन्नीस सौ बावन की फ़िल्म रंगीली में अभिनय की शुरुआत की और अफसर, घमंड और लाखों में एक जैसी फ़िल्मों में दिखाई दिए। लेकिन सोहराब मोदी की नौशेरवान ए आलिदा नौशेरवान ए आदिल उन्नीस सौ सत्तावन में राजकुमार नौसाद नौसा नौशाजाद के रूप में वो प्रसिद्ध हुए। उन्नीस सौ सत्तावन में उन्होंने मदर इंडिया में नरगिस के पति के रूप में अपनी संक्षिप्त भूमिका के साथ प्रमुख प्रमुखता हासिल की। उन्होंने उजाला उन्नीस सौ उनसठ में शम्मी कपूर के साथ भी काम किया। इसके बाद उन्होंने Dilip Kumar के साथ पैगंघम उन्नीस सौ उनसठ में एक मिल मजदूर की भूमिका निभाई। श्रीधर के दिल एक मंदिर में उन्नीस राजकुमार ने एक कैंसर रोगी की भूमिका निभाई, जिसके लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता की श्रेणी में फिल्म फेयर पुरस्कार जीता। उन्नीस सौ पैंसठ में यश चोपड़ा के पारिवारिक नाटक वास्तव में सुनील दत्त, शशि कपूर और बलराज साहनी के साथ लिया गया था। वे संवाद वितरक की अपनी विशिष्ट शैली के लिए जाने जाते हैं। उनकी अनेक उल्लेखनीय फ़िल्मों में हमराज उन्नीस सौ सड़सठ, हीर रांझा उन्नीस सौ इकहत्तर, मर्यादा उन्नीस सौ इकहत्तर, लाल पत्थर उन्नीस सौ इकहत्तर और पाकीज़ा उन्नीस सौ बहत्तर शामिल है। उन्नीस सौ सत्तर के दशक के अंत और 1980 के दशक की शुरुआत में फ्लॉप की अवधि के बाद उन्हें कुदरत उन्नीस सौ इक्यासी, एक नई पहेली उन्नीस सौ चौरासी, मरते दम तक उन्नीस सौ सत्तासी, मुकद्दर का फैसला उन्नीस सौ सत्तासी और जंगबाज में सहायक अभिनेता के रूप में उल्लेखनीय सफलताएँ मिली। उन्नीस सौ नवासी, उन्नीस सौ इक्यानवे में उन्होंने सुभाष घई की सौदागर में बत्तीस साल बाद साथी दिग्गज अभिनेता Dilip Kumar के साथ फिर फिर से काम किया। उनकी आखिरी हिट फ़िल्म उन्नीस सौ बानवे में आई फ़िल्म तिरंगा थी और उनकी अंतिम फ़िल्म उन्नीस सौ पंचानवे की गार्ड एंड गन थी। आज की बात करने जा रहे हैं हिंदी फ़िल्मों के प्रसिद्ध अभिनेता, निर्माता, निर्देशक Ashok Kumar की। Ashok Kumar का जन्म बिहार के भागलपुर शहर के आदमपुर मोहल्ले के मध्य एक वर्गीय बंगाली परिवार में हुआ था। Ashok Kumar सभी भाई बहनों में बड़े थे। उनके पिता कुंजलाल गांगुली मध्य प्रदेश के खंडवा में वकील थे। गायक एवं अभिनेता किशोर कुमार एवं अभिनेता अनूप कुमार उनके छोटे भाई थे। दरअसल इन दिनों की फ़िल्मों में आने की प्रेरणा की भी Ashok Kumar से ही मिली। Ashok Kumar ने अपनी प्रारंभिक शिक्षा मध्य प्रदेश के खंडवा शहर से प्राप्त की थी और बाद में Ashok Kumar ने अपनी स्नातक की शिक्षा इलाहाबाद विश्वविद्यालय से पूरी की थी। Ashok Kumar ने अभिनय की प्रचलित शैलियों की दरकिनार कर दिया और अपनी स्वाभाविक शैली विकसित की थी। वो कभी भी जोखिम लेने में नहीं घबराए और पहली बार Hindi Cinema में एंट्री हीरो की भूमिका की थी। Ashok Kumar ने सन उन्नीस सौ चौंतीस में you theatre में बतौर लेबोरेटरी असिस्टेंट के रूप में काम किया था। अशोक, अनूप और किशोर कुमार ने चलती का नाम गाड़ी में काम किया। इस कॉमेडी फ़िल्म में भी Ashok Kumar ने बड़े भाई की भूमिका निभाई थी। फ़िल्म में मधुबाला ने भी काम किया था। Ashok Kumar ने अपने कई साक्षात्कारों में यह बात स्वीकार की थी कि उन्होंने केवल अभिनय बल्कि गाने की प्रेरणा भी Ashok Kumar से ही मिली है, क्योंकि Ashok Kumar ने बचपन में उनके भीतर बाल गीतों के ज़रिए गायन के संस्कार डालते थे। Ashok Kumar की रुचि अभिनय नहीं थी, बल्कि वो फिल्म में तकनीकी पक्ष से जुड़ना चाहते थे, लेकिन किस्मत ने उन्हें अभिनय के क्षेत्र में लाकर खड़ा कर दिया और उन्होंने अपने अभिनय को इस कदर आत्मसात कर लिया कि उनके अभिनय का जादू लोगों को सिर पर चढ़कर बोलने लगा। Ashok Kumar के करियर की शुरुआत बॉम्बे टाकीज से हुई थी। वो उस वक्त तकनीशियन थे। उनके हीरा पर बनने का हिस्सा कुछ यूँ था। एक बार देविका रानी के एक हीरो नजीमल हुसैन सेट से भाग गए थे, जिस वजह से बॉम्बे टाकीज में हिमांशु राय की काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ा था। इसके बाद हिमांशु राय ने Ashok Kumar को देविका रानी का हीरो बना दिया। देविका रानी और Ashok Kumar की जोड़ी खूब जमी। अछूत कन्या में इस दोनों के अभिनय को लोगों ने खूब सराहा। Ashok Kumar और देविका रानी ने सावित्री, निर्मला और इज्जत में भी साथ साथ काम किया। बॉम्बे टाकीज की फिल्म किस्मत Ashok Kumar के लिए मील का पत्थर साबित हुई। ज्ञान मुखर्जी द्वारा निर्देशित किस्मत Hindi Cinema की बहुचर्चित फिल्मों में से एक है। एक और इसमें नायक Ashok Kumar एंट्री हीरो की भूमिका में थे। वहीं कवि प्रदीप के गीतों में राष्ट्रवाद में परोक्ष रूप से परिलक्षित हो रहा था। यह फिल्म जब प्रदर्शित हुई उस समय दूसरा विश्व युद्ध चल रहा था और ब्रिटेन युद्ध में जर्मनी एवं जापान जैसे देशों से जूझ रहा था। इस फिल्म का एक गीत दूर हटो ए दुनिया वालों हिंदुस्तान हमारा काफ़ी सफल सिद्ध हुआ था। इसके बाद Ashok Kumar की ये एक और चर्चित फिल्म महल आई, जिसमें उन्होंने अपेक्षाकृत नई अभिनेत्री मधुबाला के साथ काम किया। Ashok Kumar ने उस वक्त ट्रेजिडी क्वीन के साथ पाकीज़ा, बहू बेगम, आरती एक ही रास्ता इत्यादि फिल्मों में काम किया। इसके साथ ही चलती का नाम गाड़ी, आशीर्वाद और उनकी लैंडमार्क फिल्में हैं। वो सिर्फ एक गंभीर कलाकार नहीं थे, उन्होंने कॉमेडी में भी धूम मचाई एवं कुछ फिल्मों में विलेन भी बने। ऐसी ही चर्चित फिल्में ज्वेल थीफ थी, जिसका कथानक ऐसा था जिसमें आखिरी क्षण तक दर्शकों को यह पता नहीं लगा पाया कि Ashok Kumar विलेन की भूमिका में हैं। Ashok Kumar ने दूरदर्शन के धारावाहिकों में भी काम किया है। देश के पहले सोप ओपेरा हम लोग वो सूत्रधार की भूमिका में थे और बहुचर्चित धारावाहिक बहादुर शाह जफर में अशोक वृद्ध हो चुके थे। बादशाह की अविस्मरणीय भूमिका निभाई। दादा पुनी मुनि बहुमुखी प्रतिभा के धनी थे।
जिनके शौक में पेंटिंग बनाना था और होम्योपैथिक के डॉक्टर भी थे दादा मुनि। और इनके पुरस्कार की बात की जाए तो Ashok Kumar की फ़िल्म सफ़र में कई फ़िल्मों से पुरस्कार से नवाजा गया था और करीब छः दशक तक बेमिसाल अभिनय से दर्शकों को रोमांचित किया। उन्नीस सौ उनसठ की संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। उन्नीस सौ बासठ में राखी फ़िल्म के लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का फिल्म फेयर पुरस्कार मिला था। उन्नीस सौ सड़सठ में अफसाना फ़िल्म के लिए सहायक अभिनेता का फिल्म फेयर पुरस्कार मिला था। उन्नीस सौ उनहत्तर आशीर्वाद फ़िल्म के लिए उन्होंने सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का फिल्म फेयर पुरस्कार जीता था। Dilip Kumar उर्फ़ मोहम्मद यूसुफ खान भारतीय Hindi Cinema के प्रसिद्ध अभिनेता हैं। Dilip Kumar को अपने दौर का बेहतरीन अभिनेता माना जाता है। त्रसद की भूमिका के लिए मशहूर होने के कारण उन्हें ट्रेजेडी किंग भी कहा जाता था। Dilip Kumar को भारतीय फ़िल्मों ने यादगार अभिनय करने के लिए फ़िल्मों का सर्वोच्च सम्मान दादा साहब फाल्के पुरस्कार के अलावा पद्म विभूषण पद्म विभूषण और पाकिस्तान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान निशान इम्तियाज़ से भी सम्मानित किया जा चुका है। इसके अलावा वो वर्ष 2000 से राज्यसभा के सदस्य हैं। Dilip Kumar का जन्म 11 दिसंबर 2000 11 दिसंबर 1922 को वर्तमान पाकिस्तान के पेशावर शहर में हुआ था। उनके बचपन का नाम मोहम्मद यूसुफ खान था। उनके पिता का नाम लाल गुलाम सरवर था, जो सफल जो फल बेचकर अपने परिवार का खर्च चलाते थे। विभाजन के दौरान उनका परिवार मुंबई आकर बस गया। उनका शुरुआती जीवन तंगहाली में ही गुजरा। पिता के व्यापार में घाटा होने के कारण वो पुणे की एक कैंटीन में काम करने लगे थे। यहीं देविका रानी की पहली नज़र पर उन पर पड़ी और उन्होंने Dilip Kumar को अभिनेता बना दिया। देविका रानी ने यूसुफ खान की जगह उनका नाम Dilip Kumar रखा। 25 वर्ष की उम्र में Dilip Kumar देश के नंबर वन अभिनेता के रूप में स्थापित हो गए थे। Dilip Kumar की शादी अभिनेत्री सायरा बानो से वर्ष उन्नीस में हुई थी। विवाह के समय Dilip Kumar चवालीस वर्ष और सायरा बानो बाईस वर्ष की थी। 1980 में कुछ समय के लिए उन्होंने आसमा से दूरी आसमा से दूसरी शादी भी की थी। मृत्यु की बात की जाए तो Dilip Kumar को सांस लेने में तकलीफ होने के चलते मुंबई के हिंदुजा अस्पताल में भर्ती कराया गया था, जहां उनकी इस तकलीफ के चलते अट्ठानबे वर्ष की में अट्ठानबे की उम्र में सात जुलाई 2021 को सुबह इनका निधन हो गया था। अगर इनके करियर की बात की जाए तो Dilip Kumar ने अपने अभिनय करियर की शुरुआत फिल्म ज्वार भाटा से की, जो वर्ष 1944 में आई। हालांकि यह फिल्म सफल नहीं रही। उनकी पहली हिट फिल्म जुगनू थी। उन्नीस सौ सैंतालीस में रिलीज हुई इस फिल्म ने बॉलीवुड में Dilip Kumar को हिट फ़िल्मों के स्टार की श्रेणी में लाकर खड़ा कर दिया था। उन्नीस सौ उनचास में फ़िल्म अंदाज में Dilip Kumar ने पहली बार राज कपूर के साथ काम किया। यह फ़िल्म एक हिट साबित हुई। दीदार उन्नीस सौ इक्यावन और देवदास 1955 जैसी फ़िल्मों में गंभीर भूमिकाओं के लिए मशहूर होने के कारण उन्हें ट्रेजेडी किंग कहा जाने लगा। मुगल मुगल आज़म 1960 में उन्होंने मुगल राजकुमार जहांगीर की भूमिका निभाई। रामा और श्याम में Dilip Kumar द्वारा निभाया गया दोहरी भूमिका डबल रोल आज भी लोगों को गुदगुदाने में सफल साबित होता है। 1970, 1980 और 1990 के दशक में उन्होंने कम फ़िल्मों में काम किया। इस समय की उनकी प्रमुख फ़िल्में थी क्रांति उन्नीस सौ इक्यासी, विधाता उन्नीस सौ बयासी, दुनिया उन्नीस सौ चौरासी, कर्मा उन्नीस सौ छियासी, इज्जतदार उन्नीस सौ नब्बे और सौदागर उन्नीस सौ इक्यानवे में और उन्नीस सौ अट्ठानबे में बनी किला उनकी आखिरी फ़िल्म थी। उन्होंने रमेश सिप्पी की फ़िल्म शक्ति में अमिताभ बच्चन के साथ काम किया था। इस फ़िल्म के लिए उन्होंने फ़िल्म फेयर पुरस्कार भी मिला था। Dilip Kumar और मधुबाला। साल उन्नीस सौ चौरानवे में Dilip Kumar और की मुलाकात फ़िल्म ज्वार भाटा के सेट पर अभिनेत्री मधुबाला से हुई थी। इसके बाद महज 18 वर्ष की मधुबाला के मन में Dilip Kumar के लिए प्रेम जागा। उस समय Dilip Kumar 21 वर्ष के थे। साल उन्नीस सौ इक्यावन में इन दिनों पुनः फ़िल्म तराना में साथ काम किया था। फ़िल्म मुगले आज़म की शूटिंग में नौ साल का समय लगा, जिस दौरान इन दोनों का प्रेम और भी ज़्यादा हो गया था। मधुबाला Dilip Kumar से शादी करना चाहती थी, लेकिन Dilip Kumar ने इनकार कर दिया था। ये भी कहा जाता है कि Dilip Kumar शादी के लिए तैयार थे, लेकिन मधुबाला का परिवार इस रिश्ते के खिलाफ था। उन्नीस सौ अट्ठावन में अयातुल्लाह खान के कोर्ट में Dilip Kumar के खिलाफ मुकदमा भी किया गया था, जिसमें वो इन दोनों के प्रेम संबंधों को ख़त्म करना चाहते थे। Amrita Singh एक भारतीय अभिनेत्री हैं, जिन्होंने दुनिया मूवी में बखूबी अपना किरदार निभाया है। वो अपने समय की लीडिंग अभिनेत्रियों में से एक हुआ करती थी। Amrita Singh अभिनेता सैफ अली खान की पहली पत्नी हैं। Amrita का जन्म 9 फरवरी उन्नीस सौ अट्ठावन को एक सिख परिवार में हुआ था। इनके पिता का नाम सरदार रविंदर सिंह था, जबकि उनकी मां का नाम रुखसाना सुल्तान। Amrita Singh भारतीय लेखक सुखवंत सिंह की भतीजी हैं। इनकी पढ़ाई की बात की जाए तो उन्होंने दिल्ली के मॉडर्न स्कूल से अपनी पढ़ाई पूरी की थी और हिंदी, अंग्रेजी और पंजाबी भाषा में निपुण हैं। अगर इनकी शादी की बात की जाए तो Amrita Singh की शादी 12 साल छोटे सैफ अली खान से हुई थी। इन्होंने शादी के बाद अपनी धर्म भी परिवर्तित कर लिया था और फिल्मी दुनिया से भी दूरी बना ली थी, लेकिन उनकी यह शादी सिर्फ तेरह साल तक चली।
साल 2004 में दोनों का तलाक हो गया। सैफ अली खान का पटौदी ऑफ नवाब से भी जाने जाते थे। इनके दो बच्चे हैं, सारा अली खान और इब्राहिम अली खान। अगर इनके करियर की बात की जाए तो Amrita सिंह ने अपनी फिल्म की करियर की शुरुआत फिल्म बेताब से उन्नीस सौ तिरासी में की थी। इस फिल्म में वो सनी देओल के साथ नजर आई थी। इसके बाद उन्होंने कई फिल्मों में काम किया, जिसमें फिल्म मर्द शामिल है। इस फिल्म में उनके ऑब्जेक्टिव मेगास्टार अमिताभ बच्चन नजर आए थे। उन्होंने सहाय सकारात्मक किरदार के लिए फिल्म राजू बन गया जेंटलमैन, आईना जैसी फिल्मों में सकारात्मक किरदार भी निभाया है। अपने फिल्मी करियर में उन्होंने फिल्म फेयर का बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का अवार्ड भी जीता है। अभिनेता सैफ अली खान से शादी होने के बाद Amrita ने अपनी पहली फिल्म करियर से ब्रेक लेकर अपना परिवार संभालने लगी। Amrita ने साल 2002 में फिल्म दो तेईस मार्च 1931 शहीद फिल्म से वापसी की। उन्होंने इस फिल्म में भगत सिंह की मां का किरदार निभाया। इसके बाद दस कहानियां शूट आउट एंड लोखंडवाला जैसी फिल्म में नजर आई थी। 2014 में वो धर्म प्रोडक्शन की फिल्म टू स्टेटस में नजर आई थी। ये फिल्म चेतन भगत सिंह की नोवेल पर आधारित थी। Amrita सिंह ने इस फिल्म में अर्जुन कपूर की पंजाबन मां का किरदार निभाया, जिसे दर्शकों और आलोचकों द्वारा खूब सराहा गया था। अगर इनकी प्रसिद्ध फिल्मों की बात की जाए तो इनकी प्रसिद्ध फिल्में हैं मर्द, बेताब, सूर्यवंशी, राजू बन गया जेंटलमैन, अकेला, सपना, आग का दरिया, सच्चाई की ताकत, काला धंधा, गोरे लोग, कल की आवाज़, टू स्टेटस, दस कहानियाँ, शूट आउट एंड खंडेलवाल, तेईस मार्च 1931 को शहीद, तूफान, सीआईडी, अग्रिम मुजरिम, चरणों की सौगंध, दुनिया जैसी फिल्मों में अपने अभिनय की शुरुआत बहुत अच्छे ढंग से की और बखूबी अपने किरदार को निभाया। रमेश तलवार बाफा के प्रसिद्ध रंगमंच व्यक्ति हैं। उन्होंने बॉलीवुड के पटकथा लेखक और प्रसिद्ध निर्देशक के रूप में भी जाना जाता है। बसेरा उन्नीस सौ इक्यासी और जमाना उन्नीस सौ पचासी उनकी सबसे व्यावसायिक रूप से सफल फिल्में हैं। उन्होंने बसेरा के लिए सर्वश्रेष्ठ निर्देशन के लिए फिल्म फेयर नामांकन जीता। वो Hindi Cinema के बहुत लोकप्रिय बा, बाल कलाकार भी हैं। सबसे लोकप्रिय उन्नीस सौ उनसठ की सुपरहिट फिल्म धूल का फूल में बच्चे की भूमिका निभाई है। वो इन दिनों शिमला उन्नीस सौ पचासी और फूल और कलियां 1960 जैसी फिल्मों में बाल कलाकार के रूप में भी दिखाई दिए हैं। वे शांतम द्वारा निर्मित फूल और कलियों ने बच्चों की सर्वश्रेष्ठ फिल्म का स्वर्ण पदक जीता है। उन्होंने यश चोपड़ा के सहायक निर्देशक के रूप में भी काम किया है और 1977 से एक स्वतंत्र फिल्म निर्देशक के रूप में अपना करियर शुरू करने से पहले उन्होंने उन्नीस सौ उनहत्तर और उन्नीस सौ उन्नासी की अवधि के दौरान उनके कई निर्देशित उपक्रमों का हिस्सा बनी। उन्नीस सौ उनहत्तर की फिल्म इत्तेफाक ने प्रसिद्ध फ़िल्म निर्माता यश चोपड़ा के साथ अपने जुड़ाव की शुरुआत की। उन्होंने उन्नीस सौ उनहत्तर, उन्नीस सौ उन्नासी तक फ़िल्मों में यश चोपड़ा और असिस्ट किया। दूसरा आदमी 1977 जिसमें राखी, Rishi Kapoor, नीतू सिंह, देवेन वर्मा और परीक्षित का साहनी ने अभिनय किया था। इन्होंने उन्नीस सौ चौरासी की फ़िल्म दुनिया को भी कास्ट किया है, जो बहुत हिट साबित हुई। 1980 और 1990 की दशक की ये सुपरहिट फ़िल्म साबित हुई थी। हालाँकि फ़िल्म को कई फिल्मफेयर नामांकन प्राप्त हुए, लेकिन इसे बॉक्स ऑफ़िस पर पास घोषित किया गया था। उनके साथ निर्देशित उपक्रमों में केवल बसेरा और जमाना उन्नीस सौ पचासी ही सफल रही। इसीलिए बाद में उन्होंने अपना ध्यान थिएटर के कामों और टेलीविज़न कार्यक्रमों में बदल दिया। उन्होंने कुछ टेली फ़िल्म में भी काम किया। टेलीविज़न उद्योग के साथ उन्होंने जुड़ाव ने उन्हें फ़िल्म उद्योग की तुलना में अधिक सफलता दिलाई। उन्होंने अपने थिएटर निर्देशन की शुरुआत उन्नीस में की थी। 2010 तक उन्होंने लगभग 25 नाटक किए। शत्रुघ्न सिन्हा, रेखा, सतीश शाह और ऋतिका भट्ट अभिनीत उनकी फ़िल्म आज भी फिर भी जीने की तमन्ना है। 2014 में रिलीज़ होने वाली है। तलवार ने विभिन्न फ़िल्मों की हस्तियों के साथ कुछ नाटक किए हैं। रमेश तलवार ने बखूबी अपने अंदाज में दुनिया मूवी को बहुत ही अच्छे स्टेज तक पहुँचाया, जिसका अभिनय किया, जो सुपरहिट साबित हुई फ़िल्म। 1980 और 1990 के दशक की ये सुपरहिट फ़िल्म थी।
मोहन कुमार एक ईमानदार और कर्तव्यनिष्ठ व्यक्ति है जो अपने मित्र दिनेश के स्वामित्व वाली एक शिपिंग कंपनी के महाप्रबंधक के रूप में कार्यरत है। दिनेश एक विधुर है और उसकी बेटी रोमा मोहन कुमार उसकी पत्नी सुमित्रा और छोटे बेटे रवि से जुड़ी हुई है। मोहन कुमार के अधीन काम करने वाले जुगल किशोर भंडारी और बलवंत तस्करी के धंधे में जब मोहन कुमार को उनकी गतिविधियों के बारे में पता चलता है तो तीनों लोग दिनेश की हत्या कर देते हैं और इसके लिए मोहन कुमार को धोखा देते हैं। मोहन कुमार असहाय है, अदालत में अपनी बेगुनाही साबित करने में असमर्थ है। उसे चौदह साल की जेल की सज़ा सुनाई गई है। उसी समय उसकी पत्नी एक दुर्घटनाग्रस्त में मौत हो जाती है। जेल की सज़ा काटने के बाद मोहन कुमार तीन खलनायकों से बदला लेने के लिए अमरीश पुरी से मदद लेता है, जिसकी जान उसने जेल में बचाई थी।
पुरी का संबंध अंडरवर्ल्ड से है, जबकि मोहन कुमार भी अपने बेटे रवि का पता लगाने में असमर्थ है। वह रोमा के पास जाता है और अपने स्वच्छ स्वच्छंद चाचा जगदीश के साथ रहता है, जो एक शराबी है। मोहन कुमार से अनजान उसका खोया हुआ बेटा रवि जुगल किशोर और उसके गिरोह में शामिल हो गया है। परिस्थितियों के एक मोड़ में रवि रोमा से मिलता है और मोहन कुमार की जान बचाता है। मोहन कुमार रवि के लिए एक स्पष्ट स्नेह महसूस करता है। रोमा और रवि प्यार में पड़ जाते हैं। जब मोहन कुमार भंडारी की मौत की योजना बनाता है, जुगल किशोर और बलवंत रवि को मोहन कुमार को मारने के लिए कहते हैं। ऐसा करने में असमर्थ है। रवि छत से गिर जाता है और विडंबना यह है कि मोहन कुमार द्वारा बचाया जाता है और पुरी के गुर्गों से एक कबीर को रवि की बंदूक मिल जाती है। संदेहास्पद वो रवि पर जासूसी करता है और जेके और बलवंत से उसके संबंध का पता लगाता है। मोहन कुमार गुस्से में है। बलवंत मोहन कुमार को मारने की कोशिश करता है, लेकिन असफल रहता है। मोहन कुमार उसका पीछा करता है और एक ट्रक की चपेट में आकर बलवंत की मौत हो जाती है। भंडारी और बलवंत की मौत से गुस्से में जेके रवि और रोमा का अपहरण कर लिया। ये पता लगाने के लिए बाद में रवि मोहन का बेटा है, वो उसे रिहा करने के लिए एक बड़ी फिरौती मांग करता है। उस फिरौती आगामी लड़ाई में मोहन और रवि जेके को मारने के लिए सहयोग करते हैं। दुनिया मूवी विश्वघात और बदले की कहानी है, जो एक शिपिंग कंपनी के ईमानदार मैनेजर के इर्द गिर्द घूमती है। उसे कुछ कुख्यात कार्यकर्ताओं द्वारा अपने मालिक की हत्या के लिए फंसाया जाता है और चौदह साल की जेल की सज़ा सुनाई जाती है। कहानी बदला लेने और अपनी बेगुनाही साबित करने के लिए उनके प्रयासों पर प्रकाश डालती है। दुनिया मूवी रमेश तलवार द्वारा निर्देशित हिट उन्नीस सौ चौरासी की हिंदी भाषा की एक्शन फ़िल्म है, जिसमें Ashok Kumar, Dilip Kumar, Rishi Kapoor, Amrita Singh मुख्य भूमिकाओं में हैं। इसमें संगीत आर डी बर्मन ने तैयार किया है। इस फ़िल्म के निर्देशक हैं रमेश तलवार। इस फ़िल्म को लिखा है जावेद अख्तर, पटकथा की है जावेद अख्तर ने, निर्मित किया है यश जौहर ने। इस फ़िल्म को अभिनीत किया है Ashok Kumar, Dilip Kumar, Rishi Kapoor, Amrita Singh. इस फ़िल्म के छायांकन किया है जहांगीर चौधरी, जल मिस्त्री। इस फ़िल्म में संगीत दिया है आर डी बर्मन जी ने। इस फ़िल्म की रिलीज़ की तारीख है 18 सितंबर उन्नीस सौ चौरासी।
आरडी के रूप में Ashok Kumar, मोहन कुमार के रूप में है Dilip Kumar और रवि कुमार के रूप में है Rishi Kapoor, रोमा वर्मा के रूप में Amrita Singh, प्रेम चोपड़ा के रूप में प्रकाश चंद भंडारी, अमरीश पुरी यानी कि बलवंत सिंह के रूप में हैं, जुगल किशोर आहूजा जेके के रूप में प्राण, दिनेश वर्मा के रूप में हैं प्रदीप कुमार, कुलभूषण खरबंदा तेजस के रूप में हैं, वासुदेवी के रूप में ओमपुरी, श्रीमती सुमित्रा कुमार के रूप में सायरा बानू, सुलभा देश पांडे मरियम के रूप में हैं, पारस्कर के रूप में है धूमल, सत्येन कप्पू यानी कि जगदीश के रूप में है, मैक मोहन कबीर के रूप में हैं, टोनी के रूप में है जावेद खान अमरोही, अरविंद देश पांडे अल्बर्ट पिंटो के रूप में हैं, अंजन श्रीवास्तव अजनबी के रूप में हैं, मणिक ईरानी के रूप में हैं मणिक जी। फिल्म से टेलीफोन अनुक्रम जहां नायक बार बार एक लैंडलाइन नंबर पर कॉल करता है, लेकिन गलत कनेक्शन की भावना देते हुए कॉल काट देता है, लेकिन अंत में इसे डिस्कनेक्ट नहीं करता जब खलनायक चर्चा में होते हैं। 1977 की कन्नड़ फिल्म ओलू के इसी तरह के अनुक्रम पर आधारित है। इस फिल्म में कुल छः गाने हैं। नंबर एक, तेरी मेरी ज़िंदगी, लता मंगेशकर जी ने गाया है। गहरे हल्के हल्के गहरे छाया शाम के साईं, किशोर कुमार लता मंगेशकर जी ने गाया है। मैं और मेरी आवारगी किशोर कुमार जी ने गाया है। दुनिया बहुत ही कमाल है, किशोर कुमार जी ने गाया है। तू चांद नगर की शहजादी किशोर कुमार जी ने गाया है। झूमती रावत जवान जगमता जगमगाता है जहान, दो घड़ी का है समा, किशोर कुमार और आशा भोसले महेंद्र कपूर जी ने गाया है। इस फिल्म का एक प्रसिद्ध दृश्य है जहां नायक बार बार एक लैंडलाइन नंबर पर कॉल करता है, लेकिन गलत कनेक्शन का एहसास देते हुए कॉल काट देता है, लेकिन अंत में इसे डिस्कनेक्ट नहीं करता जब दोनों खलनायक चर्चा में होते हैं। उन्नीस सौ चौरासी की हिंदी फिल्म में इस्तेमाल किया गया दुनिया। इस फिल्म में मुख्य किरदार राजकुमार ने एक अंग्रेजी प्रोफेसर मोहन की भूमिका निभाई है। कहानी कुछ मज़ेदार घटनाओं से शुरू होती है जो उसके और रोहिणी के बीच होती है, जो कॉलेज की सबसे लोकप्रिय लड़की लक्ष्मी द्वारा अभिनीत है। जैसे ही कहानी आगे बढ़ती है, दो मुख्य पात्र प्यार में पड़ जाते हैं। उनके प्रेम प्रसंग की खबर दोनों परिवारों तक पहुंचती है और रोहिणी ने रिश्ता खत्म करने का फैसला किया। राजकुमार का मानसिक रूप से बीमार भाई फिर बाकी फिल्म का फोकस बन जाता है। Rishi Kapoor का जन्म चार सितंबर उन्नीस सौ बावन
तीस अप्रैल 2020 एक भारतीय अभिनेता, फ़िल्म निर्देशक और निर्माता थे, जिन्होंने हिंदी फ़िल्मों में काम किया। वो चार फिल्मफेयर पुरस्कार और एक राष्ट्रीय फिल्मफेयर पुरस्कार सहित कई पुरस्कारों से सम्मानित किए गए थे। कपूर परिवार में जन्मे, उन्होंने अपने पिता राज कपूर की फ़िल्म मेरा नाम जोकर 1970 में एक किशोर के रूप में अपनी शुरुआत की, जिसके लिए उन्होंने सर्वश्रेष्ठ बाल कलाकार का राष्ट्रीय फ़िल्म पुरस्कार जीता। एक वयस्क के रूप में उनकी पहली मुख्य भूमिका किशोर रोमांस बॉबी उन्नीस सौ तिहत्तर में डिम्पल कपाड़िया के साथ थी, जिसने उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का फिल्मफेयर पुरस्कार दिलाया। उन्नीस सौ तिहत्तर और 2000 के बीच कपूर ने बानबे फ़िल्मों के रोमांटिक लीड के रूप में अभिनय किया। इसकी अवधि के दौरान उनकी कुछ उल्लेखनीय फ़िल्मों में खेल खेल में 1975, कभी कभी 1976, सरगम शामिल है। उन्नीस सौ उन्नासी, कर्ज 1980, प्रेम रोग उन्नीस सौ बयासी, चांदनी उन्नीस सौ नवासी और दीवाना उन्नीस सौ बानवे। दो हज़ार के दशक से कपूर ने लक बाय चांस 2009, लव आजकल 2009, दो चूनी चार 2010, अग्निपथ 2012, 102 not out 2018 और मुल्क जैसी फ़िल्मों में आलोचकों की प्रशंसा के लिए चरित्र भूमिकाएँ निभाई हैं। 2018 में दो गुन दूनी चार 2010 में उनके प्रदर्शन के लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता आलोचकों के लिए फिल्मफेयर पुरस्कार जीता और कपूर एंड सन्स 2016 में उनकी भूमिका के लिए उन्होंने फिल्मफेयर पुरस्कार जीता। सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता उन्हें से सम्मानित किया गया। 2008 में Filmfare life time achievement award उनकी अंतिम फ़िल्म उपस्थिति शर्मा जी नमकीन 2022 में जो मरणोपरांत रिलीज़ हुई थी। कपूर ने फ़िल्म सेट पर फ़िल्मों में काम करने के दौरान अपनी पत्नी अभिनेत्री नीतू सिंह से मुलाकात की, जिनसे रणबीर कपूर सहित उनके दो बच्चे थे। 30 अप्रैल 2020 को सड़सठ वर्ष की आयु में उनका ल्यूको ल्यूकेमिया से निधन हो गया। अमरीश पुरी एक भारतीय अभिनेता थे जो भारतीय रंगमंच और सिनेमा में एक महत्वपूर्ण व्यक्ति थे। उन्हें पंजाबी, हिंदी सिनेमा के साथ साथ अन्य भारतीय और अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म उद्योग में प्रतिष्ठित खलनायक की भूमिका निभाने के लिए याद किया जाता है। भारतीय दर्शकों के लिए उन्हें शेखर कपूर की हिंदी फ़िल्म मिस्टर इंडिया उन्नीस सौ सत्तासी में मोगैम्बो के रूप में उनकी भूमिका के लिए सबसे ज़्यादा याद किया जाता है और पश्चिमी दर्शकों के लिए उन्हें स्टीवन स्पीलबर्ग की हॉलीवुड फ़िल्म में मोला राम के रूप में जाना जाता है। Indiana Jones and the Temple of Doom उन्नीस सौ चौरासी। इनका जन्म 22 जून 1932 को हुआ था, नवाब शहर पंजाब, ब्रिटिश भारत में।
ये 12 जनवरी 2005 को इनका निधन हो गया था। इन्होंने उन्नीस सौ सड़सठ से 2005 तक अपने अभिनय में सक्रिय रहे। इनके जीवन साथिनी हैं उर्मिला दिवेकर और इनके सगे भाई हैं चमनपुरी भाई हैं, मदनपुरी भाई हैं, के एल सहगल चचेरे भाई हैं, वर्धनपुरी पौत्र हैं। जबकि उन्होंने मुख्य रूप से हिंदी भाषा की फ़िल्मों के में काम किया है। उन्होंने पंजाबी, तेलुगु, कन्नड़, तमिल, मलयालम और मराठी भाषा की फ़िल्मों में भी काम किया है। अमरीश पुरी ने सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता के लिए तीन फिल्मफेयर पुरस्कार जीते हैं। उनके पोते वर्धमन पुरी भी भारतीय सिनेमा में एक अभिनेता हैं, जिन्होंने पुरी अमरीश पुरी फिल्म्स के नाम पर एक प्रोडक्शन हाउस द्वारा निर्मित फ़िल्म में लिखा और अभिनय किया।
1970 के दशक के दौरान अमरीश पुरी अक्सर भूमिकाओं में काम करते थे। आमतौर पर मुख्य खलनायक के गुर्गे के रूप में उन्होंने 1980 की सुपरहिट फ़िल्म हम पाँच में देखा गया था, जिसमें उन्होंने मुख्य खलनायक की भूमिका निभाई थी। उसके बाद उन्हें अन्य फ़िल्मों में मुख्य खलनायक के रूप में लिया जाने लगा। उन्नीस सौ बयासी में अमरीश पुरी ने सुभाष घई की सुपरहिट फ़िल्म विधाता में मुख्य खलनायक जगवर चौधरी की भूमिका निभाई। उस वर्ष उन्होंने फिर से Dilip Kumar और अमिताभ बच्चन की सह अभिनीत फ़िल्म शक्ति में मुख्य खलनायक जेके की भूमिका निभाई। इसके बाद उन्नीस सौ तिरासी में घई ने उन्हें फिर से हिट फ़िल्म हीरो में मुख्य खलनायक पाशा के रूप में कास्ट किया। पुरी नियमित रूप से बाद की घई फ़िल्मों में दिखाई दिए। अमरीश पुरी ने 1980 और 1990 के दशक में खलनायक की भूमिकाओं में सर्वोच्च शासन किया। उनकी दबदबे वाली स्क्रीन उपस्थिति और मध्यम आवाज़ ने उन्हें एक दिन अन्य खलनायकों के बीच खड़ा कर दिया। उन्होंने रिचर्ड एटनबरो की गांधी उन्नीस सौ बयासी में खान के रूप में और स्टीवन स्पीलबर्ग की Indiana Jones the Temple of Doom उन्नीस सौ चौरासी में मुख्य प्रतिपक्षी मोल मोला राम के रूप में उनकी मुख्य भूमिकाओं के लिए अंतर्राष्ट्रीय दर्शकों के लिए जाना जाता है। उन्होंने भूमिकाओं के लिए अपना सिर मुड़वा लिया और इनसे ऐसी छाप छोड़ी कि उन्होंने अपना सारा अपना सिर मुड़वा लिया। उन्होंने गंजे लुक में उन्हें बाद की फ़िल्मों में खलनायक के रूप में अलग अलग लुक के साथ प्रयोग करने की छूट दी गई। अमरीश पुरी स्पीलबर्ग ने एक महान तालमेल साझा किया और स्पीलबर्ग अक्सर साक्षात्कारों में कहते थे, अमरीश पुरी मेरा पसंदीदा खलनायक है।
जानलेवा है। शराब पीना सेहत के लिए हानिकारक।
दुनिया ने अब तक का सबसे अच्छा उत्पादन किया है और कभी भी होगा। खलनायक की भूमिकाओं में अमरीश पुरी को मिस्टर इंडिया में मोगैम्बो, विधाता में जा, जागावर मेरी जंग में कठराल, त्रिदेव में भुज, घायल में बलवंत राय, दामिनी में बैरिस्टर चड्ढा और ठाकुर के रूप में याद किया जाता है। दुर्जन सिंह करण अर्जुन में, चाची 420 में उनकी हास्य भूमिका, जिसमें उन्होंने कमल हासन के साथ अभिनय किया और बहुत सा सराहा गया। 1990 के दशक से 2005 में अपनी मृत्यु तक अमरीश पुरी ने कई फ़िल्मों में साक्षात्कार में सहायक भूमिकाएँ भी निभाई हैं। उनकी कुछ उल्लेखनीय सकारात्मक भूमिकाएँ दिलवाले दुल्हनिया ले जाएँगे, फूल और कांटे, गर्दिश, परदेश, विरासत, घटक, मुझे कुछ कहना है, चाइना गेट है। उन्होंने मेरी जंग और विरासत के लिए सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता का फिल्मफेयर पुरस्कार जीता। अमरीश पुरी माइलोडिस्प्लास्टिक सिंड्रोम से पीड़ित थे, एक दुर्लभ प्रकार का रक्त कैंसर, और 2027 दिसंबर 2004 को हिंदुजा अस्पताल में भर्ती होने के बाद उनकी स्थिति के लिए मस्तिष्क की सर्जरी हुई थी। उनकी स्थिति के लिए मस्तिष्क क्षेत्र में जमा रक्त को लगातार घटाने की आवश्यकता थी। मस्तिष्क और कुछ समय बाद वो अपनी मृत्यु के समय पहले 12 जनवरी 2005 को सुबह सात बजकर तीस मिनट के आसपास कोमा में चले गए थे। लोगों को अंतिम सम्मान देने के लिए उनके शरीर को उनके आवास पर लाया गया था और उनका अंतिम संस्कार तेरह जनवरी 2005 को शिवाजी पार्क शमशान में हुआ था। बाईस जून 2019 को अमरीश पुरी को गूगल डूडल से सम्मानित किया गया था। उन्नीस सौ सत्तासीवें जन्मदिन के उपलक्ष्य में गूगल ने उन्हें तस्वीर और साथ में लिखा हुआ इस प्रकार पढ़ा, यदि पहली बार आप सफल नहीं होते तो कोशिश करें, फिर से प्रयास करें और आप भारतीय फिल्म अभिनेता अमरीश पुरी की तरह हो सकते हैं, जिन्होंने एक शुरुआती झटके पर काबू पा लिया। अपने बड़े पर्दे के सपनों को पूरा करने का तरीका। अमरीश पुरी ने अपने बचपन की शिक्षा पंजाब में प्राप्त की और आगे की पढ़ाई करने के लिए अमरीश पुरी शिमला गए थे। उन्होंने शिमला में B A B M college से पढ़ाई पूरी करके उन्होंने सर्वप्रथम अभिनय की दुनिया में कदम रखा था। अमरीश पुरी ने सबसे पहले रंगमंच से जुड़े थे और फिर बाद में उन्होंने फ़िल्मों में काम करना चालू किया था। अमरीश पुरी को रंगमंच से बहुत ही लगाव था और तो और उनके हर एक नाटक को स्व इंदिरा गांधी और अटल बिहारी वाजपेयी जैसी महान लोग उनके नाटक को देखा करते थे। पद्म विभूषण रंगकर्मी अब्राहम अलका जी से उन्होंने उन्नीस सौ इकसठ में हुई ऐतिहासिक मुलाकात ने उनके जीवन की दिशा बदल दी और वे बाद में भारतीय रंगमंच के प्रख्यात कलाकार बन गए थे। अमरीश पुरी चरित्र अभिनेता मदन पुरी के छोटे भाई अमरीश पुरी हिंदी फ़िल्मों की दुनिया का एक प्रमुख स्तंभ हैं। अभिनेता के रूप में निशांत मंथन और भूमिका जैसी फ़िल्मों में उन्होंने पहचान बनाने वाले श्री पुरी ने बाद में खलनायक के रूप में काफ़ी प्रसिद्धि पाई है। उन्होंने उन्नीस सौ चौरासी में बनी स्टीवन स्पीलबर्ग की film Indiana Jones the and Temple of Doom में मोलाराम की भूमिका निभाई, जो काफ़ी चर्चित रही। इस भूमिका का ऐसा असर हुआ कि उन्होंने हमेशा अपना सिर मुड़वा कर अपने फैसला किया कि इस कारण खलनायक की भूमिका भी उन्हें काफ़ी मिली। व्यावसायिक फ़िल्मों में प्रमुखता से काम करने के बाद बावजूद समांतर या अलग हट कर बनने वाली फ़िल्मों के प्रति उनका प्रेम बन, बना रहा और इस तरह की फ़िल्मों से भी जुड़े रहे। फिर खलनायक की भूमिका के लिए अमरीश पुरी हटकर चरित्र अभिनेता की भूमिकाओं वाले अमरीश पुरी का दौर, इस दौर में उन्होंने अपनी अभिनय कला का जादू कम नहीं होने दिया। फ़िल्म मिस्टर इंडिया के बाद मोगैम्बो खुश हुआ। किसी व्यक्ति का खलनायक वाला रूम, रूप सामने ला, लाता तो फ़िल्म डीडीएलजे का संवाद जरा सिमरन जा जी ले अपनी ज़िंदगी व्यक्ति वो रूप सामने लाता जो खलनायक के परिवर्तित हृदय को घोतक है। और इस तरह हम पाते हैं कि अमरीश पुरी भारतीय जनमानस के दो पक्षों को व्यक्त करते हुए याद किए जाते हैं। कुलभूषण पंडित का जन्म लोरलाई, बलूचिस्तान, ब्रिटिश भारत में एक कश्मीरी पंडित परिवार में हुआ था। 1940 के दशक के अंत में वे बॉम्बे चले गए थे, जहाँ वे बॉम्बे पुलिस के अधीन एक सब इंस्पेक्टर बन गए। उन्होंने पंडित से शादी की, जो एक एंग्लो इंडियन थी, जिसने उनकी मुलाकात एक फ़्लाइट में हुई थी, जहाँ वो एक एयर होस्ट थी। बाद में उन्होंने हिंदू रीति रिवाजों के अनुसार अपना नाम बदलकर गायत्री कुमार रख लिया। उनके तीन बच्चे थे, बेटे पुरु राजकुमार एक अभिनेता, पाणिन राजकुमार और बेटी वास्तविक पंडित, जिन्होंने 2006 की फ़िल्म आठ the power of Sunny में अपनी शुरुआत की थी। अगर इनके करियर की बात की जाए तो राजकुमार ने उन्नीस सौ बावन की फ़िल्म रंगीली में अभिनय की शुरुआत की और अफसर, घमंड और लाखों में एक जैसी फ़िल्मों में दिखाई दिए। लेकिन सोहराब मोदी की नौशेरवान ए आलिदा नौशेरवान ए आदिल उन्नीस सौ सत्तावन में राजकुमार नौशाद नौसा नौशाजाद के रूप में वो प्रसिद्ध हुए। उन्नीस सौ सत्तावन में उन्होंने मदर इंडिया में नरगिस के पति के रूप में अपनी संक्षिप्त भूमिका के साथ प्रमुख प्रमुखता हासिल की। उन्होंने उजाला उन्नीस सौ उनसठ में शम्मी कपूर के साथ भी काम किया। इसके बाद उन्होंने Dilip Kumar के साथ पैगंघम उन्नीस सौ उनसठ में एक मिल मजदूर की भूमिका निभाई। श्रीधर के दिल एक मंदिर में उन्नीस सौ तिरसठ राजकुमार ने एक कैंसर रोगी की भूमिका निभाई, जिसके लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता की श्रेणी में फिल्म फेयर पुरस्कार जीता। उन्नीस सौ पैंसठ में यश चोपड़ा के पारिवारिक नाटक वास्तव में सुनील दत्त, शशि कपूर और बलराज साहनी के साथ लिया गया था। वे संवाद वितरक की अपनी विशिष्ट शैली के लिए जाने जाते हैं। उनकी अनेक उल्लेखनीय फिल्मों में हमराज उन्नीस सौ सड़सठ, हीर रांझा उन्नीस सौ इकहत्तर, मर्यादा उन्नीस सौ इकहत्तर, लाल पत्थर उन्नीस सौ इकहत्तर और पाकीज़ा उन्नीस सौ बहत्तर शामिल है। उन्नीस सौ सत्तर के दशक के अंत और उन्नीस सौ अस्सी के दशक की शुरुआत में फ्लॉप की अवधि के बाद उन्हें कुदरत उन्नीस सौ इक्यासी, एक नई पहेली उन्नीस सौ चौरासी, मरते दम तक उन्नीस सौ सत्तासी, मुकद्दर का फैसला उन्नीस सौ सत्तासी और जंगबाज में सहायक अभिनेता के रूप में उल्लेखनीय सफलताएं मिली। उन्नीस सौ नवासी, उन्नीस सौ इक्यानवे में उन्होंने सुभाष घई की सौदागर में बत्तीस साल बाद साथी दिग्गज अभिनेता Dilip Kumar के साथ फिर फिर से काम किया। उनकी आखिरी हिट फिल्म उन्नीस सौ बानवे में आई फिल्म तिरंगा थी और उनकी अंतिम फिल्म उन्नीस सौ पंचानवे की गॉड एंड गन थी। आज की बात करने जा रहे हैं हिंदी फिल्मों के प्रसिद्ध अभिनेता, निर्माता, निर्देशक Ashok Kumar की। Ashok Kumar का जन्म बिहार के भागलपुर शहर के आदमपुर मोहल्ले के मध्य एक वर्गीय बंगाली परिवार में हुआ था। Ashok Kumar सभी भाई बहनों में बड़े थे। उनके पिता कुंजलाल गांगुली मध्य प्रदेश के खंडवा में वकील थे। गायक एवं अभिनेता किशोर कुमार एवं अभिनेता अनूप कुमार उनके छोटे भाई थे। दरअसल इन दिनों की फिल्मों में आने की प्रेरणा की भी Ashok Kumar से ही मिली। Ashok Kumar ने अपनी प्रारंभिक शिक्षा मध्य प्रदेश के खंडवा शहर से प्राप्त की थी और बाद में Ashok Kumar ने अपनी स्नातक की शिक्षा इलाहाबाद विश्वविद्यालय से पूरी की थी। Ashok Kumar ने अभिनय की प्रचलित शैलियों की दरकिनार कर दिया और अपनी स्वाभाविक शैली विकसित की थी। वो कभी भी जोखिम लेने में नहीं घबराए और पहली बार Hindi Cinema में एंटी हीरो की भूमिका की थी। Ashok Kumar ने सन उन्नीस सौ चौंतीस में you theatre में बतौर लेबोरेटरी असिस्टेंट के रूप में काम किया था। अशोक अनूप और किशोर कुमार ने चलती का नाम गाड़ी में काम किया। इस कॉमेडी फ़िल्म में भी Ashok Kumar ने बड़े भाई की भूमिका निभाई थी। फ़िल्म में मधुबाला ने भी काम किया था। Ashok Kumar ने अपने कई साक्षात्कारों में यह बात स्वीकार की थी कि उन्होंने केवल अभिनय बल्कि गाने की प्रेरणा भी Ashok Kumar से ही मिली है, क्योंकि Ashok Kumar ने बचपन में उनके भीतर बाल गीतों के ज़रिए गायन के संस्कार डालते थे। Ashok Kumar की रुचि अभिनय नहीं थी, बल्कि वो फ़िल्म में तकनीकी पक्ष से जुड़ना चाहते थे, लेकिन किस्मत ने उन्हें अभिनय के क्षेत्र में लाकर खड़ा कर दिया और उन्होंने अपने अभिनय को इस कदर आत्मसात कर लिया कि उनके अभिनय का जादू लोगों को सिर पर चढ़कर बोलने लगा। Ashok Kumar के करियर की शुरुआत बॉम्बे टाकीज से हुई थी। वो उस वक्त तकनीशियन थे। उनके हीरा पर बनने का हिस्सा कुछ यूँ था। एक बार देविका रानी के एक हीरो नजीमल हुसैन सेट से भाग गए थे, जिस वजह से बॉम्बे टाकीज में हिमांशु राय की काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ा था। इसके बाद हिमांशु राय ने Ashok Kumar को देविका रानी का हीरो बना दिया। देविका रानी और Ashok Kumar की जोड़ी खूब जमी। अछूत कन्या में इस दोनों के अभिनय को लोगों ने खूब सराहा। Ashok Kumar और देविका रानी ने सावित्री, निर्मला और इज़्ज़त में भी साथ साथ काम किया। बॉम्बे टाकीज की फ़िल्म किस्मत Ashok Kumar के लिए मील का पत्थर साबित हुई। ज्ञान मुखर्जी द्वारा निर्देशित किस्मत Hindi Cinema की बहुचर्चित फ़िल्मों में से एक है। एक और इसमें नायक Ashok Kumar एंट्री हीरो की भूमिका में थे। वहीं कवि प्रदीप के गीतों में राष्ट्रवाद में परोक्ष रूप से परिलक्षित हो रहा था। यह फ़िल्म जब प्रदर्शित हुई, उस समय दूसरा विश्व युद्ध चल रहा था और ब्रिटेन युद्ध में जर्मनी एवं जापान जैसे देशों से जूझ रहा था। इस फ़िल्म का एक गीत दूर हटो ए दुनिया वालों हिंदुस्तान हमारा काफ़ी सफल सिद्ध हुआ था। इसके बाद Ashok Kumar की ये एक और चर्चित फ़िल्म महल आई, जिसमें उन्होंने अपेक्षाकृत नई अभिनेत्री मधुबाला के साथ काम किया। Ashok Kumar ने उस वक्त ट्रेजिडी क्वीन के साथ पाकीज़ा, बहू बेगम, आरती एक ही रास्ता इत्यादि फ़िल्मों में काम किया। इसके साथ ही चलती का नाम गाड़ी, आशीर्वाद और उनकी लैंडमार्क फ़िल्में हैं। वो सिर्फ़ एक गंभीर कलाकार नहीं थे, उन्होंने कॉमेडी में भी धूम मचाई एवं कुछ फ़िल्मों में विलेन भी बने। ऐसी ही चर्चित फ़िल्में ज्वेल थीफ थी, जिसका कथानक ऐसा था जिसमें आखिरी क्षण तक दर्शकों को यह पता नहीं लगा पाया कि Ashok Kumar विलेन की भूमिका में हैं। Ashok Kumar ने दूरदर्शन के धारावाहिकों में भी काम किया है। देश के पहले सोप ओपेरा हम लोग वो सूत्रधार की भूमिका में थे और बहुचर्चित धारावाहिक बहादुर शाह ज़फ़र में अशोक वृद्ध हो चुके थे। बादशाह की अविस्मरणीय भूमिका निभाई। दादा पुनी मुनि बहुमुखी प्रतिभा के धनी थे, जिनके शौक में पेंटिंग बनाना था और होम्योपैथिक के डॉक्टर भी थे दादा मुनि। और इनके पुरस्कार की बात की जाए तो Ashok Kumar की फ़िल्म सफ़र में कई फ़िल्मों से पुरस्कार से नवाजा गया था और करीब छः दशक तक बेमिसाल अभिनय से दर्शकों को रोमांचित किया। उन्नीस सौ उनसठ की संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। उन्नीस सौ बासठ में राखी फ़िल्म के लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का फिल्म फेयर पुरस्कार मिला था। उन्नीस सौ सड़सठ में अफसाना फ़िल्म के लिए सहायक अभिनेता का फिल्म फेयर पुरस्कार मिला था। उन्नीस सौ उनहत्तर आशीर्वाद फ़िल्म के लिए उन्होंने सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का फिल्म फेयर पुरस्कार जीता था। Dilip Kumar उर्फ़ मोहम्मद यूसुफ खान भारतीय Hindi Cinema के प्रसिद्ध अभिनेता हैं। Dilip Kumar को अपने दौर का बेहतरीन अभिनेता माना जाता है। त्रसद की भूमिका के लिए मशहूर होने के कारण उन्हें ट्रेजेडी किंग भी कहा जाता था। Dilip Kumar को भारतीय फ़िल्मों ने यादगार अभिनय करने के लिए फ़िल्मों का सर्वोच्च सम्मान दादा साहब फाल्के पुरस्कार के अलावा पद्म विभूषण पद्म विभूषण और पाकिस्तान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान निशान इम्तियाज़ से भी सम्मानित किया जा चुका है। इसके अलावा वो वर्ष 2000 से राज्यसभा के सदस्य हैं। Dilip Kumar का जन्म 11 दिसंबर 2000 11 दिसंबर 1922 को वर्तमान पाकिस्तान के पेशावर शहर में हुआ था। उनके बचपन का नाम मोहम्मद यूसुफ खान था। उनके पिता का नाम लाल गुलाम सरवर था, जो सफ़र जो फल बेचकर अपने परिवार का खर्च चलाते थे। विभाजन के दौरान उनका परिवार मुंबई आकर बस गया। उनका शुरुआती जीवन तंगहाली में ही गुजरा। पिता के व्यापार में घाटा होने के कारण वो पुणे की एक कैंटीन में काम करने लगे थे। यहीं देविका रानी की पहली नज़र पर उन पर पड़ी और उन्होंने Dilip Kumar को अभिनेता बना दिया। देविका रानी ने यूसुफ खान की जगह उनका नाम Dilip Kumar रखा। 25 वर्ष की उम्र में Dilip Kumar देश के नंबर वन अभिनेता के रूप में स्थापित हो गए थे। Dilip Kumar की शादी अभिनेत्री सायरा बानो से वर्ष उन्नीस में हुई थी। विवाह के समय Dilip Kumar चवालीस वर्ष और सायरा बानो बाईस वर्ष की थी। 1980 में कुछ समय के लिए उन्होंने आसमा से दूरी आसमा से दूसरी शादी भी की थी। मृत्यु की बात की जाए तो Dilip Kumar को सांस लेने में तकलीफ़ होने के चलते मुंबई के हिंदुजा अस्पताल में भर्ती कराया गया था, जहाँ उनकी इस तकलीफ़ के चलते अट्ठानवे वर्ष की में अट्ठानबे की उम्र में सात जुलाई 2021 को सुबह इनका निधन हो गया था। अगर इनके करियर की बात की जाए तो Dilip Kumar ने अपने अभिनय करियर की शुरुआत फिल्म ज्वार भाटा से की, जो वर्ष 1944 में आई। हालांकि यह फिल्म सफल नहीं रही। उनकी पहली हिट फिल्म जुगनू थी। उन्नीस सौ सैंतालीस में रिलीज हुई इस फिल्म ने बॉलीवुड में Dilip Kumar को हिट फिल्मों के स्टार की श्रेणी में लाकर खड़ा कर दिया था। उन्नीस सौ उनचास में फिल्म अंदाज में Dilip Kumar ने पहली बार राज कपूर के साथ काम किया। यह फिल्म एक हिट साबित हुई। दीदार उन्नीस सौ इक्यावन और देवदास 1955 जैसी फिल्मों में गंभीर भूमिकाओं के लिए मशहूर होने के कारण उन्हें ट्रेजेडी किंग कहा जाने लगा। मुगल मुगले आजम 1960 में उन्होंने मुगल राजकुमार जहांगीर की भूमिका निभाई। रामा और श्याम में Dilip Kumar द्वारा निभाया गया दोहरी भूमिका डबल रोल आज भी लोगों को गुदगुदाने में सफल साबित होता है। 1970, 1980 और 1990 के दशक में उन्होंने कम फिल्मों में काम किया। इस समय की उनकी प्रमुख फिल्में थी क्रांति उन्नीस सौ इक्यासी, विधाता उन्नीस सौ बयासी, दुनिया उन्नीस सौ चौरासी, कर्मा उन्नीस सौ छियासी, इज्जतदार उन्नीस सौ नब्बे और सौदागर उन्नीस सौ इक्यानवे में और उन्नीस सौ अट्ठानबे में बनी किला उनकी आखिरी फिल्म थी। उन्होंने रमेश सिप्पी की फिल्म शक्ति में अमिताभ बच्चन के साथ काम किया था। इस फिल्म के लिए उन्होंने फिल्म फेयर पुरस्कार भी मिला था। Dilip Kumar और मधुबाला साल उन्नीस सौ चौरानवे में Dilip Kumar और की मुलाकात फिल्म ज्वार भाटा के सेट पर अभिनेत्री मधुबाला से हुई थी। इसके बाद महज 18 वर्ष की मधुबाला के मन में Dilip Kumar के लिए प्रेम जागा। उस समय Dilip Kumar 21 वर्ष के थे। साल उन्नीस सौ इक्यावन में इन दिनों पुनः फिल्म तराना में साथ काम किया था। फिल्म मुगले आजम की शूटिंग में नौ साल का समय लगा, जिस दौरान इन दोनों का प्रेम और भी ज़्यादा हो गया था। मधुबाला Dilip Kumar से शादी करना चाहती थी, लेकिन Dilip Kumar ने इनकार कर दिया था। ये भी कहा जाता है कि Dilip Kumar शादी के लिए तैयार थे, लेकिन मधुबाला का परिवार इस रिश्ते के खिलाफ था। उन्नीस सौ अट्ठावन में अयातुल्लाह खान के कोर्ट में Dilip Kumar के खिलाफ मुकदमा भी किया गया था, जिसमें वो इन दोनों के प्रेम संबंधों को ख़त्म करना चाहते थे। Amrita Singh एक भारतीय अभिनेत्री हैं, जिन्होंने दुनिया मूवी में बखूबी अपना किरदार निभाया है। वो अपने समय की लीडिंग अभिनेत्रियों में से एक हुआ करती थी। Amrita Singh अभिनेता सैफ अली खान की पहली पत्नी हैं। Amrita का जन्म 9 फरवरी उन्नीस सौ अट्ठावन को एक सिख परिवार में हुआ था। इनके पिता का नाम सरदार रविंदर सिंह था, जबकि उनकी मां का नाम रुखसाना सुल्तान। Amrita Singh भारतीय लेखक सुखवंत सिंह की भतीजी हैं। इनकी पढ़ाई की बात की जाए तो उन्होंने दिल्ली के मॉडर्न स्कूल से अपनी पढ़ाई पूरी की थी और हिंदी, अंग्रेजी और पंजाबी भाषा में निपुण हैं। अगर इनकी शादी की बात की जाए तो Amrita Singh की शादी बारह साल छोटे सैफ अली खान से हुई थी। इन्होंने शादी के बाद अपनी धर्म भी परिवर्तित कर लिया था और फिल्मी दुनिया से भी दूरी बना ली थी, लेकिन उनकी यह शादी सिर्फ तेरह साल तक चली। साल 2004 में दोनों का तलाक हो गया। सैफ अली खान का पटौदी अब नवाब से भी जाने जाते थे। इनके दो बच्चे हैं, सारा अली खान और इब्राहिम अली खान। अगर इनके करियर की बात की जाए तो Amrita सिंह ने अपनी फिल्म की करियर की शुरुआत फिल्म बेताब से उन्नीस सौ तिरासी में की थी। इस फिल्म में वो सनी देओल के साथ नजर आई थी। इसके बाद उन्होंने कई फिल्मों में काम किया, जिसमें फिल्म मर्द शामिल है। इस फिल्म में उनके ऑब्जेक्टिव मेगास्टार अमिताभ बच्चन नजर आए थे। उन्होंने सहाय सकारात्मक किरदार के लिए फिल्म राजू बन गया जेंटलमैन, आईना जैसी फिल्मों में सकारात्मक किरदार भी निभाया है। अपने फिल्मी करियर में उन्होंने फिल्म फेयर का बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का अवार्ड भी जीता है। अभिनेता सैफ अली खान से शादी होने के बाद Amrita ने अपनी पहली फिल्म करियर से ब्रेक लेकर अपना परिवार संभालने लगी। Amrita ने साल 2002 में फिल्म दो तेईस मार्च 1931 शहीद फिल्म से वापसी की। उन्होंने इस फिल्म में भगत सिंह की मां का किरदार निभाया। इसके बाद दस कहानियां शूट आउट एंड लोखंडवाला जैसी फिल्म में नजर आई थी। 2014 में वो धर्म प्रोडक्शन की फिल्म टू स्टेटस में नजर आई थी। ये फिल्म चेतन भगत सिंह की नोवेल पर आधारित थी। Amrita सिंह ने इस फिल्म में अर्जुन कपूर की पंजाबन मां का किरदार निभाया, जिसे दर्शकों और आलोचकों द्वारा खूब सराहा गया था। अगर इनकी प्रसिद्ध फिल्मों की बात की जाए तो इनकी प्रसिद्ध फिल्में हैं मर्द, बेताब, सूर्यवंशी, राजू बन गया जेंटलमैन, अकेला, सपना, आग का दरिया, सच्चाई की ताकत, काला धंधा, गोरे लोग, कल की आवाज़, टू स्टेटस, दस कहानियाँ, शूट आउट एंड खंडेलवाल, तेईस मार्च 1931 को शहीद, तूफान, सीआईडी, अग्रिम मुजरिम, चरणों की सौगंध, दुनिया जैसी फिल्मों में अपने अभिनय की शुरुआत बहुत अच्छे ढंग से की और बखूबी अपने किरदार को निभाया। रमेश तलवार बाफा के प्रसिद्ध रंगमंच व्यक्ति हैं। उन्होंने बॉलीवुड के पटकथा लेखक और प्रसिद्ध निर्देशक के रूप में भी जाना जाता है। बसेरा उन्नीस सौ इक्यासी और जमाना उन्नीस सौ पचासी उनकी सबसे व्यावसायिक रूप से सफल फिल्में हैं। उन्होंने बसेरा के लिए सर्वश्रेष्ठ निर्देशन के लिए फिल्म फेयर नामांकन जीता। वो Hindi Cinema के बहुत लोकप्रिय बा, बाल कलाकार भी हैं। सबसे लोकप्रिय उन्नीस सौ उनसठ की सुपरहिट फिल्म धूल का फूल में बच्चे की भूमिका निभाई है। वो इन दिनों शिमला उन्नीस सौ पचासी और फूल और कलियाँ 1960 जैसी फ़िल्मों में बाल कलाकार के रूप में भी दिखाई दिए हैं। वे शांतम द्वारा निर्मित फूल और कलियों ने बच्चों की सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म का स्वर्ण पदक जीता है। उन्होंने यश चोपड़ा के सहायक निर्देशक के रूप में भी काम किया है और 1977 से एक स्वतंत्र फ़िल्म निर्देशक के रूप में अपना करियर शुरू करने से पहले उन्होंने उन्नीस सौ उनहत्तर और उन्नीस सौ उन्यासी की अवधि के दौरान उनके कई निर्देशित उपक्रमों का हिस्सा बनी। उन्नीस सौ उनहत्तर की फ़िल्म इत्तेफाक ने प्रसिद्ध फ़िल्म निर्माता यश चोपड़ा के साथ अपने जुड़ाव की शुरुआत की। उन्होंने उन्नीस सौ उनहत्तर उन्नीस सौ उन्यासी तक फ़िल्मों में यश चोपड़ा और असिस्ट किया। दूसरा आदमी उन्नीस सौ सतहत्तर, जिसमें राखी, Rishi Kapoor, नीतू सिंह, देवेन वर्मा और परीक्षित का साहनी ने अभिनय किया था। इन्होंने उन्नीस सौ चौरासी की फ़िल्म दुनिया को भी कास्ट किया है, जो बहुत हिट साबित हुई। 1980 और 1990 की दशक की ये सुपरहिट फ़िल्म साबित हुई थी। हालाँकि फ़िल्म को कई फिल्मफेयर नामांकन प्राप्त हुए, लेकिन इसे बॉक्स ऑफ़िस पर पास घोषित किया गया था। उनके साथ निर्देशित उपक्रमों में केवल बसेरा और जमाना उन्नीस सौ पचासी ही सफल रही। इसीलिए बाद में उन्होंने अपना ध्यान थिएटर के कामों और टेलीविज़न कार्यक्रमों में बदल दिया। उन्होंने कुछ टेली फ़िल्म में भी काम किया। टेलीविज़न उद्योग के साथ उन्होंने जुड़ाव ने उन्हें फ़िल्म उद्योग की तुलना में अधिक सफलता दिलाई। उन्होंने अपने थिएटर निर्देशन की शुरुआत उन्नीस में की थी। 2010 तक उन्होंने लगभग 25 नाटक किए। शत्रुघ्न सिन्हा, रेखा, सतीश शाह और ऋतिका भट्ट अभिनीत उनकी फ़िल्म आज भी फिर भी जीने की तमन्ना है 2014 में रिलीज़ होने वाली है। तलवार ने विभिन्न फ़िल्मों की हस्तियों के साथ कुछ नाटक किए हैं। रमेश तलवार ने बखूबी अपने अंदाज में दुनिया मूवी को बहुत ही अच्छे स्टेज तक पहुँचाया, जिसका अभिनय किया, जो सुपरहिट साबित हुई फ़िल्म। 1980 और 1990 के दशक की ये सुपरहिट फ़िल्म थी।
निष्ठ व्यक्ति है जो अपने मित्र दिनेश के स्वामित्व वाली एक शिपिंग कंपनी के महाप्रबंधक के रूप में कार्यरत है। दिनेश एक विधुर है और उसकी बेटी रोमा मोहन कुमार उसकी पत्नी सुमित्रा और छोटे बेटे रवि से जुड़ी हुई है। मोहन कुमार के अधीन काम करने वाले जुगल किशोर भंडारी और बलवंत तस्करी के धंधे में जब मोहन कुमार को उनकी गतिविधियों के बारे में पता चलता है तो तीनों लोग दिनेश की हत्या कर देते हैं।
और इसके लिए मोहन कुमार को धोखा देते हैं। मोहन कुमार असहाय है, अदालत में अपनी बेगुनाही साबित करने में असमर्थ है। उसे चौदह साल की जेल की सज़ा सुनाई गई है। उसी समय उसकी पत्नी एक दुर्घटनाग्रस्त में मौत हो जाती है। जेल की सज़ा काटने के बाद मोहन कुमार तीन खलनायकों से बदला लेने के लिए अमरीश पुरी से मदद लेता है, जिसकी जान उसने जेल में बचाई थी। पुरी का संबंध अंडरवर्ल्ड से है, जबकि मोहन कुमार भी अपने बेटे रवि का पता लगाने में असमर्थ है। वह रोमा के पास जाता है और अपने स्वच्छ स्वच्छंद चाचा जगदीश के साथ रहता है, जो एक शराबी है। मोहन कुमार से अनजान उसका खोया हुआ बेटा रवि जुगल किशोर और उसके गिरोह में शामिल हो गया है। परिस्थितियों के एक मोड़ में रवि रोमा से मिलता है और मोहन कुमार की जान बचाता है। मोहन कुमार रवि के लिए एक स्पष्ट स्नेह महसूस करता है। रोमा और रवि प्यार में पड़ जाते हैं। जब मोहन कुमार भंडारी की मौत की योजना बनाता है, जुगल किशोर और बलवंत रवि को मोहन कुमार को मारने के लिए कहते हैं। ऐसा करने में असमर्थ है। रवि छत से गिर जाता है और विडंबना यह है कि मोहन कुमार द्वारा बचाया जाता है और पुरी के गुर्गों से एक कबीर को रवि की बंदूक मिल जाती है। संदेहास्पद वो रवि पर जासूसी करता है और जेके और बलवंत से उसके संबंध का पता लगाता है। मोहन कुमार गुस्से में है। बलवंत मोहन कुमार को मारने की कोशिश करता है, लेकिन असफल रहता है। मोहन कुमार उसका पीछा करता है और एक ट्रक की चपेट में आकर बलवंत की मौत हो जाती है। भंडारी और बलवंत की मौत से गुस्से में जेके रवि और रोमा का अपहरण कर लिया। ये पता लगाने के लिए बाद में रवि मोहन का बेटा है, वो उसे रिहा करने के लिए एक बड़ी फिरौती मांग करता है। उस फिरौती आगामी लड़ाई में मोहन और रवि जेके को मारने के लिए सहयोग करते हैं। दुनिया मूवी विश्वघात और बदले की कहानी है, जो एक शिपिंग कंपनी के ईमानदार मैनेजर के इर्द गिर्द घूमती है। उसे कुछ कुख्यात कार्यकर्ताओं द्वारा अपने मालिक की हत्या के लिए फंसाया जाता है और चौदह साल की जेल की सज़ा सुनाई जाती है। कहानी बदला लेने और अपनी बेगुनाही साबित करने के लिए उनके प्रयासों पर प्रकाश डालती है। दुनिया मूवी रमेश तलवार द्वारा निर्देशित हिट उन्नीस सौ चौरासी की हिंदी भाषा की एक्शन फ़िल्म है, जिसमें Ashok Kumar, Dilip Kumar, Rishi Kapoor, Amrita Singh मुख्य भूमिकाओं में हैं। इसमें संगीत आर डी बर्मन ने तैयार किया है।
इस फ़िल्म के निर्देशक हैं रमेश तलवार। इस फ़िल्म को लिखा है जावेद अख्तर, पटकथा की है जावेद अख्तर ने, निर्मित किया है यश जौहर ने। इस फ़िल्म को अभिनीत किया है Ashok Kumar, Dilip Kumar, Rishi Kapoor, Amrita Singh. इस फ़िल्म के छायांकन किया है जहांगीर चौधरी, जल मिस्त्री। इस फ़िल्म में संगीत दिया है आर डी बर्मन जी ने। इस फ़िल्म की रिलीज़ की तारीख है 18 सितंबर उन्नीस सौ चौरासी। आर डी के रूप में Ashok Kumar, मोहन कुमार के रूप में है Dilip Kumar और रवि कुमार के रूप में है Rishi Kapoor, रोमा वर्मा के रूप में Amrita Singh, प्रेम चोपड़ा के रूप में प्रकाश चंद भंडारी, अमरीश पुरी यानी कि बलवंत सिंह के रूप में हैं, जुगल किशोर आहूजा जेके के रूप में प्राण, दिनेश वर्मा के रूप में हैं प्रदीप कुमार, कुलभूषण खरबंदा तेजस के रूप में हैं, वासुदेवी के रूप में ओमपुरी, श्रीमती सुमित्रा कुमार के रूप में सायरा बानू, सुलभा देश पांडे मरियम के रूप में हैं, पारस्कर के रूप में है धूमल, सत्येन कप्पू यानी कि जगदीश के रूप में है, मैक मोहन कबीर के रूप में है, टोनी के रूप में है जावेद खान अमरोही, अरविंद देश पांडे अल्बर्ट पिंटो के रूप में हैं, अंजन श्रीवास्तव अजनबी के रूप में हैं, मणिक ईरानी के रूप में हैं मणिक जी। फ़िल्म से टेलीफोन अनुक्रम जहां नायक बार बार एक लैंडलाइन नंबर पर कॉल करता है, लेकिन गलत कनेक्शन की भावना देते हुए कॉल काट देता है, लेकिन अंत में इसे डिस्कनेक्ट नहीं करता जब खलनायक चर्चा में होते हैं। 1977 की कन्नड़ फ़िल्म ओलू के इसी तरह के अनुक्रम पर आधारित है। इस फ़िल्म में कुल छः गाने हैं। नंबर एक, तेरी मेरी ज़िंदगी, लता मंगेशकर जी ने गाया है। गहरे हल्के हल्के गहरे छाया शाम के साईं, किशोर कुमार लता मंगेशकर जी ने गाया है। मैं और मेरी आवारगी किशोर कुमार जी ने गाया है। दुनिया बहुत ही कमाल है, किशोर कुमार जी ने गाया है। तू चाँद नगर की शहजादी किशोर कुमार जी ने गाया है। झूमती रावत जवान जगमता जगमगाता है जहान, दो घड़ी का है समा, किशोर कुमार और आशा भोसले महेंद्र कपूर जी ने गाया है। इस फ़िल्म का एक प्रसिद्ध दृश्य है जहां नायक बार बार एक लैंडलाइन नंबर पर कॉल करता है, लेकिन गलत कनेक्शन का एहसास देते हुए कॉल काट देता है, लेकिन अंत में इसे डिस्कनेक्ट नहीं करता जब दोनों खलनायक चर्चा में होते हैं। उन्नीस सौ चौरासी की हिंदी फ़िल्म में इस्तेमाल किया गया दुनिया। इस फ़िल्म में मुख्य किरदार राजकुमार ने एक अंग्रेज़ी प्रोफेसर मोहन की भूमिका निभाई है। कहानी कुछ मज़ेदार घटनाओं से शुरू होती है, जो उसके और रोहिणी के बीच होती है, जो कॉलेज की सबसे लोकप्रिय लड़की लक्ष्मी द्वारा अभिनीत है। जैसे ही कहानी आगे बढ़ती है, दो मुख्य पात्र प्यार में पड़ जाते हैं। उनके प्रेम प्रसंग की खबर दोनों परिवारों तक पहुँचती है और रोहिणी ने रिश्ता खत्म करने का फैसला किया। राजकुमार का मानसिक रूप से बीमार भाई फिर बाकी फ़िल्म का फोकस बन जाता है। Rishi Kapoor का जन्म चार सितंबर उन्नीस सौ बावन, तीस अप्रैल 2020 एक भारतीय अभिनेता, फ़िल्म निर्देशक और निर्माता थे, जिन्होंने हिंदी फ़िल्मों में काम किया। वो चार फिल्मफेयर पुरस्कार और एक राष्ट्रीय फिल्मफेयर पुरस्कार सहित कई पुरस्कारों से सम्मानित किए गए थे। कपूर परिवार में जन्मे उन्होंने अपने पिता राज कपूर की फ़िल्म मेरा नाम जोकर 1970 में एक किशोर के रूप में अपनी शुरुआत की, जिसके लिए उन्होंने सर्वश्रेष्ठ बाल कलाकार का राष्ट्रीय फ़िल्म पुरस्कार जीता। एक वयस्क के रूप में उनकी पहली मुख्य भूमिका किशोर रोमांस बॉबी उन्नीस सौ तिहत्तर में डिम्पल कपाड़िया के साथ थी, जिसने उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का फिल्मफेयर पुरस्कार दिलाया। उन्नीस सौ तिहत्तर और 2000 के बीच कपूर ने बानबे फ़िल्मों के रोमांटिक लीड के रूप में अभिनय किया। इसकी अवधि के दौरान उनकी कुछ उल्लेखनीय फ़िल्मों में खेल खेल में 1975, कभी कभी 1976, सरगम शामिल है। उन्नीस सौ उन्नासी, कर्ज 1980, प्रेम रोग उन्नीस सौ बयासी, चांदनी उन्नीस सौ नवासी और दीवाना उन्नीस सौ बानवे। दो हज़ार के दशक से कपूर ने लक बाय चांस 2009, लव आजकल 2009, दो चूनी चार 2010, अग्निपथ 2012, 102 not out 2018 और मुल्क जैसी फ़िल्मों में आलोचकों की प्रशंसा के लिए चरित्र भूमिकाएँ निभाई हैं। 2018 में दो गुन दूनी चार 2010 में उनके प्रदर्शन के लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता आलोचकों के लिए फिल्मफेयर पुरस्कार जीता और कपूर एंड सन्स 2016 में उनकी भूमिका के लिए उन्होंने फिल्मफेयर पुरस्कार जीता। सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता उन्हें से सम्मानित किया गया। 2008 में Filmfare life time achievement award उनकी अंतिम फ़िल्म उपस्थिति शर्मा जी नमकीन 2022 में जो मरणोपरांत रिलीज़ हुई थी। कपूर ने फ़िल्म सेट पर फ़िल्मों में काम करने के दौरान अपनी पत्नी अभिनेत्री नीतू सिंह से मुलाकात की, जिनसे रणबीर कपूर सहित उनके दो बच्चे थे। 30 अप्रैल 2020 को सड़सठ वर्ष की आयु में उनका ल्यूको ल्यूकेमिया से निधन हो गया।
अमरीश पुरी एक भारतीय अभिनेता थे जो भारतीय रंगमंच और सिनेमा में एक महत्वपूर्ण व्यक्ति थे। उन्हें पंजाबी, हिंदी सिनेमा के साथ साथ अन्य भारतीय और अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म उद्योग में प्रतिष्ठित खलनायक की भूमिका निभाने के लिए याद किया जाता है। भारतीय दर्शकों के लिए उन्हें शेखर कपूर की हिंदी फ़िल्म मिस्टर इंडिया उन्नीस सौ सत्तासी में मोगैम्बो के रूप में उनकी भूमिका के लिए सबसे ज़्यादा याद किया जाता है और पश्चिमी दर्शकों के लिए उन्हें स्टीवन स्पीलबर्ग की हॉलीवुड फ़िल्म में मोला राम के रूप में जाना जाता है। Indiana Jones and the Temple of Doom उन्नीस सौ चौरासी। इनका जन्म 22 जून 1932 को हुआ था, नवाब शहर पंजाब, ब्रिटिश भारत में। ये 12 जनवरी 2005 को इनका निधन हो गया था। इन्होंने उन्नीस सौ सड़सठ से 2005 तक अपने अभिनय में सक्रिय रहे। इनके जीवन साथिनी हैं उर्मिला दिवेकर और इनके सगे भाई हैं चमनपुरी भाई हैं, मदनपुरी भाई हैं, के एल सहगल चचेरे भाई हैं, वर्धनपुरी पौत्र हैं। जबकि उन्होंने मुख्य रूप से हिंदी भाषा की फ़िल्मों के में काम किया है। उन्होंने पंजाबी, तेलुगु, कन्नड़, तमिल, मलयालम और मराठी भाषा की फ़िल्मों में भी काम किया है। अमरीश पुरी ने सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता के लिए तीन फिल्मफेयर पुरस्कार जीते हैं। उनके पोते वर्धमन पुरी भी भारतीय सिनेमा में एक अभिनेता हैं, जिन्होंने पुरी अमरीश पुरी फिल्म्स के नाम पर एक प्रोडक्शन हाउस द्वारा निर्मित फ़िल्म में लिखा और अभिनय किया।
1970 के दशक के दौरान अमरीश पुरी अक्सर भूमिकाओं में काम करते थे। आमतौर पर मुख्य खलनायक के गुर्गे के रूप में उन्होंने 1980 की सुपरहिट फ़िल्म हम पाँच में देखा गया था, जिसमें उन्होंने मुख्य खलनायक की भूमिका निभाई थी। उसके बाद उन्हें अन्य फ़िल्मों में मुख्य खलनायक के रूप में लिया जाने लगा। उन्नीस सौ बयासी में अमरीश पुरी ने सुभाष घई की सुपरहिट फ़िल्म विधाता में मुख्य खलनायक जगवर चौधरी की भूमिका निभाई। उस वर्ष उन्होंने फिर से Dilip Kumar और अमिताभ बच्चन की सह अभिनीत फ़िल्म शक्ति में मुख्य खलनायक जेके की भूमिका निभाई। इसके बाद उन्नीस सौ तिरासी में घई ने उन्हें फिर से हिट फ़िल्म हीरो में मुख्य खलनायक पाशा के रूप में कास्ट किया। पुरी नियमित रूप से बाद की घई फ़िल्मों में दिखाई दिए। अमरीश पुरी ने 1980 और 1990 के दशक में खलनायक की भूमिकाओं में सर्वोच्च शासन किया। उनकी दबदबे वाली स्क्रीन उपस्थिति और मध्यम आवाज़ ने उन्हें एक दिन अन्य खलनायकों के बीच खड़ा कर दिया। उन्होंने रिचर्ड एटनबरो की गांधी उन्नीस सौ बयासी में खान के रूप में और स्टीवन स्पीलबर्ग की Indiana Jones the टेंपल ऑफ ड्रम उन्नीस सौ चौरासी में मुख्य प्रतिपक्षी मोल मोला राम के रूप में उनकी मुख्य भूमिकाओं के लिए अंतर्राष्ट्रीय दर्शकों के लिए जाना जाता है। उन्होंने भूमिकाओं के लिए अपना सिर मुड़वा लिया और इनसे ऐसी छाप छोड़ी कि उन्होंने अपना सारा अपना सिर मुड़वा लिया। उन्होंने गंजे लुक में उन्हें बाद की फ़िल्मों में खलनायक के रूप में अलग अलग लुक के साथ प्रयोग करने की छूट दी गई।